हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से Astroguru चैनल पर। मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं weekly horoscope यानी साप्ताहिक राशिफल। आज कवर करने जा रहा हूं 13 से लेकर के 19 नवंबर तक के सप्ताह को। दिन प्रतिदिन आपके लिए कैसा रहने वाला है, इस पर Tarot की क्या गाइडेंस है, ये आज कवर करूंगा। हर एक राशि के लिए Time Stamps को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन दोनों जगह पोस्ट कर दिया गया है ताकि आपको सुविधा हो जाए। अपनी राशि की reading पर डायरेक्टली पहुंचने के लिए Time Stam के ऊपर क्लिक कर दीजिए, वीडियो फास्ट फॉरवर्ड हो जाएगा और आप डायरेक्टली अपनी राशि की reading पर पहुंच जाएंगे। जो लोग मुझसे आज पहली बार जुड़े हैं उन सभी का मैं Astroguru चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आप सभी इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन को भी प्रेस करिए, क्योंकि जब आप बेल आइकन प्रेस करते हैं तो नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल फ़ोन पर आनी शुरू हो जाती है। और मेरे रेगुलर व्यूवर्स और सब्सक्राइबर्स, आप सभी के सहयोग और प्यार के लिए बहुत बहुत आभार। आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को बता दूं कि मैं एक प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर, एक प्रोफेशनल Tarot रीडर भी हूं। तो आपकी स्क्रीन पर ये नंबर जो आ रहा है इसके ऊपर आप संपर्क कर सकते हैं अगर आपको अपने लिए एक पर्सनल Tarot reading सेशन चाहिए या आप अपनी कुंडली मुझे दिखाना चाहते हैं। ये व्हाट्सएप नंबर है, तो इस पर आपको कॉल नहीं करना है, इस पर मैसेज करिए। मैसेज के थ्रू सारी इन्फॉर्मेशन मेरी टीम मेंबर आपको प्रोवाइड करेगी और आपकी हेल्प करेगी मेरे साथ आपके सेशन को बुक करने में। तो चलिए आज की reading को शुरू करते हैं और आपकी राशियों में मिलते हैं। हेलो मेष राशि, आप सबका स्वागत है। मेष यानी एरीज, आपके लिए 13 नवंबर का जो दिन है ये खुशियों से भरा रह सकता है। परिवार के साथ अच्छा समय बिताएंगे, एक आनंदपूर्ण और सौहार्दपूर्ण वातावरण का जो मज़ा है, जो आनंद है वो आप लेंगे। इस दिन आपका कोई काम पूरा हो जाए इसकी पॉसिबिलिटी है। चीज़ें आपके पक्ष में आएंगी और आपके पक्ष से मुड़नी चली शुरू हो जाएं, चलनी शुरू हो जाएं, इसकी पॉसिबिलिटी है। कुल मिलाकर ये दिन सेलिब्रेशन का, प्रॉस्पेरिटी का और परिवार के साथ अच्छे संबंधों और समय को व्यतीत करने का है। तो रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में ये दिन 100% सपोर्ट भी कर रहा है। 14 नवंबर का जो दिन है ये कहता है कि इस दिन आप अपने परिवार को लेकर, अपने पारिवारिक मामलों को लेकर काफ़ी पॉजिटिव रहेंगे, जिसकी वजह से आपके द्वारा लिए गए निर्णय अक्सर सही हो जाएंगे। इस दिन परिवार के संबंध में, परिवार में आपके सम्मान में वृद्धि होगी। आप किसी नए काम में अपने आप को इन्वॉल्व करना चाहते हैं तो कर पाएंगे। किसी नए काम को शुरू करके उसमें सफलता अर्जित करना चाहते हैं तो वो भी कर पाएंगे। ये दिन कुल मिलाकर पूरी तरह से आपके पक्ष और फेवर में है, लेकिन इस बात का ध्यान रहे कि इस दिन आपका जो स्वभाव है वो थोड़ा सा बोल्ड रहेगा, थोड़ा सा मुखर रहेगा। तो उस मुखर स्वभाव को कहाँ इस्तेमाल करना है, कहाँ नहीं करना है, ये अगर थोड़ा सा कंट्रोल, बहुत ज़्यादा नहीं है, बस मामूली सा अगर अवेयरनेस ले आएंगे तो दिन को बहुत बढ़िया इस्तेमाल कर ले जाएंगे। ये दिन भी रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में फुल सपोर्ट दे रहा है।
पंद्रह नवंबर का जो दिन है ये कहता है आप दुविधाजनक स्थितियों का सामना कर सकते हैं जो एक से ज़्यादा और दिन में एक से ज़्यादा बार आ सकती हैं। आपको मोरल का साथ देना है, नैतिकता के साथ रहना है, सच के साथ रहना है। इस दिन स्वार्थ नहीं चलेगा, निस्वार्थ भाव की बहुत आवश्यकता है और साथ ही साथ आपकी अपनी जो क्षमता है उससे कहीं अधिक का प्रदर्शन करने की मानसिकता चाहिए, तो ये पूरा दिन आपके अंडर कंट्रोल आ जाएगा। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, अगर मैं 100% में बात करूं तो ये दिन लाइफ के हर एस्पेक्ट में आपको 120% तक सपोर्ट दे देगा, लेकिन आपकी मेंटेलिटी होनी चाहिए कि आप पॉजिटिवली चीज़ों को करेंगे। 16 नवंबर का जो दिन है ये कहता है कि इस दिन आप किसी एक विचार को लेकर उलझ सकते हैं और उस विचार को लेकर जो उलझेंगे उसकी वजह से थोड़ी सी इंट्रोवर्टनेस आपके अंदर आएगी, थोड़ा अंतर्मुखीपना आ जाएगा, जिसकी वजह से आप अपने अंदर में सेल्फ एनालिसिसमेंट भी करेंगे, जिसका आपको बेहतर फ़ायदा होगा। आप अपने ही मार्ग को प्रदर्शित कर ले जाने में कामयाब रहेंगे। तो ये दिन आपको थोड़ा अंतर्मुखी तो करता है, लेकिन आपको भविष्य की राह दिखा देता है, वर्तमान में किस पथ पर चलना है इसकी गाइडेंस भी दे देता है। ये दिन काफ़ी न्यूट्रल है, लेकिन फिर भी न्यूट्रल मतलब ये ना आपके पॉजिटिव में है ना आपके नेगेटिव में है, लेकिन उसके बावजूद अगर आप इसे पॉजिटिवली इस्तेमाल करते हैं तो बहुत बढ़िया तरीके से आप इस्तेमाल कर ले जाएंगे। सत्रह नवंबर का दिन <clears throat> ये कहता है कि इस दिन आपके द्वारा अपने आप को एक कश्मकश की स्थिति में, जहां पर आप अपने आप को एक क्लोज मेंटेलिटी में पाएं, इसकी पॉसिबिलिटी है। थोड़ा कंजूस रहेंगे आर्थिक मामलों को लेकर के, और इस दिन आपके द्वारा किए गए प्रयासों में वो नवीनता, वो मज़ा नहीं आएगा। तो इसके लिए सबसे पहले अपने आप को अनलॉक करना है। देखिए, कभी-कभी हमें अपने ऊपर ही शक हो जाता है, हम अपनी ही काबिलियत, अपनी ही कैपेबिलिटी से या तो घबरा जाते हैं या कॉन्फिडेंस में नहीं आ पाते, दोनों हो जाता है। इन दोनों का सामना करना है। एक सिचुएशन ऐसी अपने माइंड में बनानी है जहां आप अपनी कैपेबिलिटी को इन्हेंस कर ले जाएं। चलिए, इन्हेंस ना कर पाएँ तो कम से कम लॉक्स को ओपन कर लें और जितनी कैपेबिलिटी है बस उतना ही इस्तेमाल करें। अगर उतना करते हैं तो ये पूरा दिन आपकी मुट्ठी में आ जाएगा और आप इस दिन को पॉजिटिवली 60% तक अपने फेवर में इस्तेमाल कर पाएंगे, वरना केवल 40% आपके फेवर में है और वो जो 40% आपके फेवर में है वो आपके अपने लॉक सिचुएशन की वजह से यूजलेस हो जाएगा। अब बात करते हैं 18 तारीख की। एक ऐसी सिचुएशन जहां पर आप पुराने मामलों से ओवरकम करके आगे बढ़ना चाहते थे, किसी रुके हुए अटके हुए काम को फिर से रीस्टार्ट करना चाहते थे, एक नई दिशा में स्वयं को मोड़ना चाहते हैं, तो उसके लिए यह दिन सबसे बढ़िया है। नए कार्यों को शुरू करने के लिए भी दिन बढ़िया है। बहुत हाई एंड एनर्जी सोर्स इस दिन आपको मिल सकता है। ईश्वर की कृपा आपके ऊपर आ सकती है। आप जिस मामले में आगे बढ़ना चाह रहे हैं, 18 तारीख को सोचें कि यहाँ से मैं एक नई शुरुआत कर रही हूँ, कर रहा हूँ, और उस नई शुरुआत के साथ आपको बस आगे बढ़ते जाना, पीछे मुड़ के मत देखिए और ना हार मान के लौटने की मेंटेलिटी लीजिए। ये अगर आप कर ले जाते हैं तो फिर सफलता की सीढ़ियाँ चढ़नी शुरू हो जाएंगी। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, हर मामले में ये दिन सपोर्ट दे रहा है। 19 नवंबर का जो दिन है, ये कहता है कि किसी नए काम को शुरू करने के लिए ये भी बहुत बढ़िया दिन है और साथ ही साथ किसी योजना पर आप अगर और विचार करना चाहते हैं या एक सही समय की प्रतीक्षा कर रहे थे पिछले लंबे समय से कि मेरी ये योजना है कि इस दिन से काम शुरू करूं, तो 19 नवंबर बेस्ट है, शुरू कर दीजिए। आप अपने आप में बहुत कुछ अचीव कर ले जाएंगे। अपने आप में आप एक ऐसी गहराई फील करेंगे, एक ऐसा डीपनेस आपके अंदर फील होगी, डीपनेस फील होगी जिसकी वजह से आप सही डिसीज़न लेने में कामयाब होंगे। ज़रूरत पड़ने पर साइमल्टेनियसली 4-5 मामलों को एक साथ हैंडल कर पाएंगे और सफलता की ओर आगे बढ़ना आपकी नियति इस दिन रहेगी। ये दिन relation, education, social image, business, property, job सभी मामलों में फुल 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 सपोर्ट दे रहा है। तो मेष राशि, यह था आपका राशिफल। 13 से 19 नवंबर तक का राशिफल आपको कैसा लगा? अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। बाय बाय। हेलो वृषभ राशि यानी कि टॉरस, आप सभी का स्वागत आपकी reading में। 13 नवंबर का दिन, दूसरों पर भरोसा ना करें, सबसे पहली हिदायत इस दिन की यही है, क्योंकि दूसरे आपकी मासूमियत का, आपके भोले भालेपन का बहुत बुरी तरह से फ़ायदा उठा सकते हैं। इसमें ज़्यादातर वो लोग होंगे जिनको आप पहले से जानते हैं, जिनके ऊपर आपको शक था कि शायद इन लोगों के साथ डील करके या इन लोगों के साथ कोलेबोरेट करके आपको नुकसान होगा, और बिल्कुल हो जाएगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। इस दिन अपने कार्य खुद कर लें तो ज़्यादा बेहतर है, दूसरों को डेलीगेट ना करें। लेन देन के बड़े मामले, व्यापारिक समझौते और पैसों के लेन देन के बड़े मामले, लीगल मामले भी शामिल हैं इसमें। इन सब से थोड़ा सा दूर रहें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। ये दिन नुकसानदेह है। 10% सपोर्ट, 90% आपके खिलाफ काम करता हुआ। इसलिए डेली रूटीन जो आपका है, रोज़मर्रा का आपका एक रूटीन होगा, उसी रूटीन पर बने रहें, उसे करते रहें। कुछ भी नया एडिशनल करने की ज़रूरत नहीं है। 14 नवंबर का जो दिन है, ये कहता है कि इस दिन आप एक ऐसी परिस्थिति, एक ऐसी स्थिति का सामना करेंगे जहां आपको लगेगा कि लोग आपको परखना चाहते हैं।
उस स्थिति से बाहर निकलने के लिए आपको लोगों की परवाह किए बिना बस अपने लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित कर देना होगा। अगर ये कर पाते हैं तो आप बहुत बेहतर तरीके से, बहुत अच्छी तरह से अपने टारगेट को अचीव कर ले जाएंगे। लेकिन अगर आप लोगों की परवाह करते हैं तो फिर आप अपने टारगेट को कभी अचीव नहीं कर पाएंगे, बीच में ही आपका जहाज़ डूब जाएगा। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों पर 60% से ज़्यादा का सपोर्ट नहीं दे रहा। 15 नवंबर का जो दिन है ये कहता है कि इस दिन आप कुछ एक आर्थिक मामलों में संकट का सामना कर सकते हैं। ये बिन बुलाया संकट हो सकता है जो आपको भी फील हो जाएगा कि बहुत लंबा नहीं चलने वाला, जल्दी ख़त्म हो जाएगी ये प्रॉब्लम। लेकिन उसके बावजूद आपको लगेगा कि नहीं, मुझे यहाँ पर एक डिसीज़न लेने की ज़रूरत है और बस वही गलती है, वो डिसीज़न मत लीजिए वहाँ पर इस दिन, क्योंकि 15 तारीख को पैनिक होकर, घबरा कर, डर कर लिया गया निर्णय आपको परेशानी में, और वो भी बड़ी परेशानी में डालने वाला है फ्यूचर में। तो ये नहीं करना है। इन चीज़ों के अलावा जो भी जितना भी आपके पास है बस उसे मैनेज करने की, उसे सहेजने की कोशिश करिए, बस इतना ही काफ़ी है। ये दिन बाकी आ, मामलों में आपको दिखाएगा कि हालांकि आपसे अनायास का खर्च नहीं होगा, लेकिन फिर भी अपने धन को लेकर के आपकी पकड़ बनाए रखना स्वाभाविक है, जो कि करना चाहिए। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों पर यह दिन 50% का सपोर्ट दे रहा है। 16 नवंबर का दिन ये कहता है कि इस दिन आपके द्वारा लिए गए निर्णय लगभग तो सही होंगे, लेकिन उसमें काफ़ी सारे इम्प्रूवमेंट्स की ज़रूरत होगी। देखो, पहले तो डिसीज़न सही है एक लाइन में, ठीक, अब उस डिसीज़न के बेसिस पर जो काम करना है उसमें काफ़ी सुधार की ज़रूरत है, उसकी बारीकियों को ठीक करना है। जब वो ठीक कर ले जाएंगे तो आपके लिए ये दिन काफ़ी सुकून भरा और अच्छा रहने वाला है। ये एक ऐसा दिन है जो आपको अप्स एंड डाउन दोनों का एक ही साथ एहसास करा देगा, इसलिए थोड़ा न्यूट्रल बने रहें ताकि डाउन सिचुएशन को भी और अप सिचुएशन को भी आसानी से मैनेज और मैनिपुलेट कर ले जाएं। ये दिन 40% का सपोर्ट देता है लाइफ के हर एस्पेक्ट में। 17 नवंबर का जो दिन है ये बताता है कि इस दिन आपके अंदर एक जुझारू व्यक्तित्व रहेगा। आप चीज़ों का सामना करने, हार नहीं मानने की मेंटेलिटी में होंगे और बंद रास्तों को तोड़कर खोलने की सोच रखेंगे। ये सिंबॉलिक है जो मैंने बताया आपको। तो कुल मिलाकर के एक विद्रोही स्वभाव आपका देखने को मिल सकता है, परिलक्षित हो सकता है। ये बढ़िया, ये बढ़िया है, बिल्कुल बढ़िया है, किसी तरह की कोई समस्या नहीं है। बस ध्यान ये रखना है कि इस दिन आप अपने साथी को कंट्रोल करने की कोशिश ना करें। बाकी सारे लाइफ के जो एस्पेक्ट्स हैं उसमें ये दिन फुल सपोर्ट दे देगा।
अब बात है 18 तारीख की। ये कहता है कि जल्दबाजी इस दिन आपकी दुश्मन होगी। ईश्वर कई सारे मामले आपके ऑटो बैलेंस करते चले जाएंगे। उस ऑटो बैलेंस सिचुएशन को अपने बेनिफिट में इस्तेमाल करना आपको आना चाहिए। कोशिश करिए कि जो चीज़ें ऑटो बैलेंस होकर आपको ईश्वर ने दे दी, उन चीज़ों को अब यहाँ से कैरी फॉरवर्ड आप करें, आप उनका संचालन सही कर ले जाएं। इस दिन आप बिना जल्दबाजी किए धैर्य के साथ जिस भी कार्य को हाथ में लेंगे, जिस भी कार्य में अपना मन लगाएंगे, उसमें आपको सफलता मिल जाएगी। ये एक ऐसा दिन है जो आपको आपके जीवन के कई मार्गों पर एक आत्मगौरव की अनुभूति कराएगा, जो आपको बहुत अच्छा लगेगा। ठीक है, self pride, relation, education, social image, तीनों मामलों पर यह दिन 60 से 100% के बीच का वोलेटाइल सपोर्ट बनाए हुए है। अब 19 तारीख, 19 नवंबर का जो दिन है, ये कहता है कि एक ऐसी सिचुएशन जहां आप अपने आप को बंधा हुआ महसूस कर सकते हैं, लेकिन फ्री होने को उन्मुक्त भी हैं आप। इस वाले सिचुएशन में आपको ये समझने की ज़रूरत है कि जिन चीज़ों को आप नहीं मैनेज कर सकते उन्हें छोड़ दें और जिन चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं उन्हें लेकर चलें। दूसरों पर इस दिन ज़्यादा भरोसा नहीं करना, इस बात का ध्यान रखिएगा, क्योंकि लोग आपका फ़ायदा उठाने और नुकसान पहुंचाने दोनों की कोशिश कर सकते हैं। बाकी ये दिन अच्छा है, आप अपने काम से काम रहें और बस अपने काम करते रहें तो ये दिन आपको कोई परेशानी में नहीं डालेगा। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, तीनों मामलों में ये दिन 90% सपोर्ट दे रहा है। तो वृषभ राशि, ये था आपका राशिफल 13 से 19 नवंबर तक का राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। बाय बाय। हेलो मिथुन राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। मिथुन राशि आपके लिए 13 नवंबर का जो दिन है, ये एक ऐसा दिन है जो आपके किसी कार्य को कंप्लीट कर दे या आपकी कोई योजना पूरी हो जाए, इसकी पॉसिबिलिटी दिखाता है। आपके सम्मान में वृद्धि होगी, लोग आपको अप्रिशिएट और एडमायर करेंगे और आप पहले से कहीं अधिक मैच्योर अपने आप को समझें, इसकी पॉसिबिलिटी है। इस दिन आपको ओवर बर्डन, ओवर रिस्पॉन्सिबिलिटी से बचना है। जो निहितार्थ है, जो ज़रूरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, केवल उन्हीं को कैरी फॉरवर्ड करिए, उन्हीं को साथ लेकर चलिए, सारी को साथ लेकर नहीं चलना है। इस दिन आपके द्वारा किए गए कार्यों से आपको प्रशंसा और यश की प्राप्ति हो सकती है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, तीनों मामलों में यह दिन फुल सपोर्ट दे रहा है। 14 नवंबर का जो दिन है, कहता है दो लोगों के बीच तीसरे की ज़रूरत नहीं है, इसलिए सावधान रहिए। आप और आपके साथी के बीच थर्ड पर्सन्स की एडवाइस को बिल्कुल भी लेने की ज़रूरत नहीं है, वरना आपका अपना रिलेशन बिगड़ जाएगा।
इस दिन आप अपने साथी के ऊपर एक ऐसा भरोसा कायम रखने में कामयाब हो जाएंगे। देखिए, ये भरोसा आपकी साइड से आएगा, आप वो भरोसा रखने में कामयाब हो जाएंगे जिसकी आपको लंबे समय से परवाह थी, और वाइसे वर्षा आपके साथी द्वारा भी यही शो आउट किया जाएगा। ये दिन आपके जीवन में एक अनमोल क्षण प्रदान कर सकता है, लेकिन आपको चाहिए कि उस समय को याद रखें और उस समय को अपने साथ में, उस अमोल क्षण को, अमूल्य क्षण को जो भी रहेगा उसे अपनी मेमोरी में बिल्कुल जागृत अवस्था में रखें। बाकी ये दिन बढ़िया है। थर्ड पर्सन्स का मामला, थर्ड पर्सन्स की बात, मामला नहीं, तीसरे थर्ड पर्सन मतलब यहाँ तीसरे लोगों की बातचीत, आपके रिलेशन के बारे में उनके शब्द आपके रिलेशन को ख़राब कर सकते हैं, इसलिए आपको उन पर ध्यान नहीं देना है। बाकी ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्टिव बना है। 15 नवंबर का जो दिन है ये कहता है कि आप इस दिन दूसरे लोगों को मैनेज करने में काफ़ी समय गंवा देंगे, क्योंकि दूसरे लोग अपने जीवन में क्या कर रहे हैं, उनका आपकी ओर क्या टारगेट है, इन दोनों बातों का आपके वर्तमान और फ्यूचर दोनों से कोई भी वास्ता नहीं है। लेकिन फिर भी आप चीज़ों को सुनेंगे, समझेंगे और उस पर गौर करेंगे। तो ये नहीं करना है, ये ध्यान रखिए। दैट मीन्स कि बस अपने काम से काम रहिए। लोग चिल्ला रहे हैं, चिल्लाने दीजिए, जिसको बोलचाल की भाषा में कहते हैं भौंक रहे हैं तो भौंकने दीजिए, बस अपनी राह पे आगे बढ़िए। अगर आप ये कर ले गए तो ये पूरा दिन आपका, वरना आप इस दिन काफ़ी मानसिक प्रताड़ना के शिकार हो सकते हैं। 16 नवंबर का दिन ये कहता है कि ईश्वर की सीधी कृपा इस दिन आपके ऊपर रहेगी और ईश्वर चाहते हैं कि आप सिचुएशन को अपने विवेक से मैनेज करें, अपनी सोच से मैनेज करें, जिसमें दूसरों का योगदान ना हो। जब दूसरों का योगदान नहीं होगा तो आपकी एक या दो गलतियों से ही आप सीख कर आगे बढ़ने की क्षमता को हासिल कर लेंगे, लेकिन जब दूसरों का योगदान होगा तो मल्टीपल गलतियां भी काम नहीं आएंगी। इस दिन धार्मिक उत्साह आपका काफ़ी बढ़ा रहेगा, जिसकी वजह से आप किसी धार्मिक पुस्तक के अध्ययन की योजना बना सकते हैं। साथ ही साथ में इस दिन आपके द्वारा किए गए कार्यों से, इस दिन आपके द्वारा किए गए कार्यों से आपको एक ऐसी अनुभूति होगी जिसमें आपको लगेगा कि अब आगे मुझे सफलता मिल ही जाएगी। बाकी रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन तीनों मामलों पर यह दिन देखिए बना तो पूरा सपोर्ट है, ऐसा नहीं कि सपोर्टिव नहीं बना है, लेकिन इस फुल सपोर्ट को आपको यूज करना आना चाहिए। अगर आप यूज नहीं कर पाएंगे तो बेकार हो जाएगा। अच्छा जी, अब बात करते हैं 17 तारीख की। 17 तारीख के लिए कार्ड कहता है कि ये एक ऐसा दिन है जब आप अपने आप को अपनी ही प्रॉब्लमों में फंसा ले जाएंगे, और अगर आप अपने आप को अपनी प्रॉब्लम्स में उलझाते हैं तो फिर बड़ी मुश्किल होगी बाहर निकलने में, क्योंकि जब हम अपने आप को स्वयं उलझा लेते हैं तो हम मानते नहीं है ना कि ये हमने किया है, हम मानते हैं कि ये दूसरा कर रहा है, हम तो फंस गए हैं। तो जब अपनी गलती नहीं दिखती तो निकलना मुश्किल होता है। तो इस चीज़ में ध्यान देना है।
बाकी दूसरों को अपने काम से दूर रखना है और हर जानकारी अपने करीबियों को आपको नहीं देनी है। मतलब कि जो भी आपकी नॉलेज है या जानते हैं या आपके काम से जुड़े मामले हैं उसकी जानकारी दूसरों को नहीं देनी है, या कभी-कभी कुछ सीक्रेट्स हैं वो भी नहीं बताने, ध्यान रखिएगा। इस दिन आपके द्वारा लिए गए निर्णय सही तो साबित होंगे, लेकिन आपको भी काफ़ी सारे मेहनत का सामना करना पड़ सकता है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में यह दिन 20% से लेकर 80% तक का वोलाटाइल सपोर्ट बनाता है। अब बात 18 तारीख की। 18 नवंबर का दिन कहता है कि आप दो मामलों को एक साथ आसानी से मैनेज कर लेने में कामयाब हो जाएंगे और इस वजह से लोग आपकी प्रशंसा भी करेंगे। इस दिन आपके द्वारा लिया गया निर्णय सही लेकिन थोड़ा सा लेट परिणाम लाएगा, थोड़ा सा देरी से परिणाम लेकर आएगा, लेकिन परिणाम आएगा जरूर, आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। यह दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज सभी मामलों में 80% का सपोर्ट बनाया है। 19 नवंबर का दिन ये कहता है कि आप एक ऐसी आर्गुमेंटेटिव सिचुएशन में उलझ सकते हैं जिसका आपसे कोई लेना देना नहीं, लेकिन फिर भी आप उलझ जाएं। अपने आप को इन सिचुएशन में उलझने से बचाना है। इस दिन आप दूसरे लोगों के बारे में जो भी सोचेंगे, परसुएट करेंगे, परसेप्शन करेंगे, मोस्टली देखेंगे कि सामने वाले के दिमाग में वैसी ही बातें या लगभग मिलती जुलती बातें चल रही हैं। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि इस दिन आप अपने आप को बहुत सिक्योर रखेंगे, क्योंकि अगर आप अपने आप को सिक्योर नहीं रखेंगे तो जो लोग आपको पसंद नहीं करते वो आपको नुकसान पहुंचाने की चेष्टा कर सकते हैं। तो बस इतना ध्यान रखना है। बाकी चीज़ें ठीक दिख रही हैं। तो मिथुन राशि, ये था आपका राशिफल 13 से 19 नवंबर तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। बाय बाय। हेलो कर्क राशि, आप सबका स्वागत है आपके reading में। कर्क राशि आपके लिए 13 नवंबर का जो दिन है ये आगे बढ़ने के प्रेरणा के स्रोत के रूप में आपके पास आ रहा है। इस दिन आप दो मामलों को एक साथ मैनेज करने की कैपेबिलिटी हासिल करेंगे, किए हुए होंगे एक, और दूसरा अगर आप अपने किसी एक सिचुएशन, एक मामले के अलावा एक दूसरा फ्रंट ओपन करना चाहते हैं, आप एक बिजनेस में हैं, आप एक नए बिजनेस के बारे में आइडियोलॉजी चाहते हैं, आप एक जॉब में हैं, साइड बिजनेस बनाना चाहते हैं, कुछ भी दूसरा, आप पढ़ाई कर रहे हैं, आप किसी और सब्जेक्ट में भी महारत हासिल करना चाहते हैं, जिस दूसरी आइडियोलॉजी को आप अपने में इन्हेंस इनबिल्ट करना चाहते हैं उसके लिए सीड के रूप में, बीज के रूप में इस दिन को इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दिन बहुत बढ़िया और आपके फेवर में है। द्विपक्षीय मामले आपके लिए बहुत अच्छी तरह से सपोर्टिव रहेंगे। इस वजह से ये दिन आपको पूरी तरह से सहयोग देता रहेगा और लगभग 80% का सपोर्ट लाइफ के हर एस्पेक्ट पर बना देगा।
चौदह नवंबर का जो दिन है ये कहता है कि इस दिन इस दिन आपके द्वारा लिए गए जो निर्णय हैं उन निर्णयों की वजह से आपको लोग अप्रिशिएट करेंगे। आप कठोर निर्णय ले सकते हैं। कठोर निर्णय का मतलब होता है जैसे किसी किसी मामले पर कुछ कड़े फैसले करने हैं तो ये दिन उसमें मदद करेगा। आप अपने लक्ष्य को लेकर, टारगेट को लेकर बहुत पॉजिटिव रहेंगे और बिल्कुल कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। दूसरों को मैनिपुलेट करके या खुद प्रयास करके अपने लक्ष्य को हासिल करने का पूरा प्रयास करेंगे और इसमें आप सफल भी होंगे। हालांकि <clears throat> इस दिन आपको अपने विचारों पर और अपने वे ऑफ एक्सप्रेशन पर थोड़ा नियंत्रण रखना चाहिए, क्योंकि आपका रूड बिहेवियर दूसरों को नापसंद आ सकता है। इसी रूड बिहेवियर के चलते आपके साथी के साथ थोड़ी अनबन होने की पॉसिबिलिटी है, जो रिलेशनशिप के मामले में इस दिन को पावरफुल नहीं बनाती। बाकी सोशल इमेज और एजुकेशन के मामले पे ये दिन पूरा पावरफुल बना हुआ है। पंद्रह नवंबर का दिन ये कहता है कि आपकी सोशल इमेज में काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट होंगी, लोग आपको एडमायर करेंगे, अप्रिशिएट करेंगे, आपके व्यापार में वृद्धि होगी, प्रोफेशनली लिए गए डिसीजन बिल्कुल सही होंगे और फ्यूचर में एक प्रमोशन की पॉसिबिलिटी बन करके आएगी। आपका कॉन्फिडेंस पहले से इन्हेंस होगा और आप अपनी चीज़ों को बेहतर तरीके से मैनेज और मेच्योर तरीके से मैनेज कर पाएंगे। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में दिन बढ़िया सपोर्ट दे रहा है। सोलह नवंबर का दिन कहता है कि आप अपने मन में चलने वाली उथल-पुथल को मैनेज करें, क्योंकि ये पूरा दिन पॉजिटिवली आपके सहयोग में और आपके सपोर्ट में है। आपके मन में जो उथल-पुथल रहेगी उसकी वजह से इस दिन को आप सही ढंग से यूटिलाइज नहीं कर पाएंगे, ये एक प्रॉब्लम है। बाकी इस दिन में कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये दिन हंड्रेड परसेंट का सपोर्ट लाइफ के हर एस्पेक्ट पे बनाता है। सत्रह तारीख, सत्रह तारीख कहता है कि इस दिन आप भविष्य को लेकर अपने आर्थिक योजनाओं को अगर बनाते हैं तो भविष्य में उन पर जब काम करेंगे तो आपके सफल होने की फुल पॉसिबिलिटी है। दूसरों के मामलों से खुद को दूर रखें। आर्थिक प्रगति, व्यापारिक उन्नति, जॉब में तरक्की, एक रिकग्निशन, प्रमोशन की ओर आगे बढ़ना और फाइनेंशियली या इकोनॉमिकली गेन करना इस दिन आपकी नियति हो सकती है। नए कार्यों को शुरू भी कर पाएंगे अगर चाहेंगे सत्रह तारीख को तो। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में एक ऐसा सपोर्ट बनाकर रखेगा जो आपके पॉजिटिव अप्रोच के साथ साथ इन्हेंस होता जाएगा, बढ़ता जाएगा।
18 तारीख एक ऐसा दिन है जो कहता है कि आप काफ़ी इमेजिनरी पर्सन रहेंगे और आप अपनी इमेजिनेशन में अगर डूब नहीं गए तो जो हासिल करना चाहते हैं वो कर ले जाएंगे। तो एक टारगेट बनाइए, प्लान बनाइए, उस प्लान के ऊपर काम करिए। दिमाग में जो इधर उधर के विचार, इमेजिनेशन, थॉट प्रोसेस आते हैं उन्हें साइड में हटा तो सकते नहीं, तो साइड में चलने दीजिए, बट अपने लक्ष्य पर केंद्रित रहिए और आप उस लक्ष्य को अचीव करेंगे। साथ ही साथ इस दिन आप अपनी इमेजिनेशन को अगर इस्तेमाल करते हैं तो एक बेहतर लक्ष्य भविष्य के लिए बनाकर उसे अचीव करने के लिए प्लानिंग भी इस दिन बना पाएंगे। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज सभी मामलों में यह दिन 70% सपोर्ट दे रहा है। 19 नवंबर का जो दिन है ये कहता है कि इस दिन आप द्विपक्षीय मामलों में खासे सफल रहेंगे। गेट टुगेदर बहुत अच्छा रहेगा। जीवन साथी, आपके बिजनेस पार्टनर, मित्र या परिवारी संबंधियों के साथ में रिलेशनशिप पहले से और इम्प्रूव होंगे। प्रेम संबंधों के लिए दिन सबसे सुनहरा या गोल्डन कहें तो वो है। इस दिन इमोशंस भी आपके हाई रहेंगे। आप अपनी महत्वाकांक्षाओं को अपने साथी के सामने प्रदर्शित कर पाएंगे, उसकी महत्वाकांक्षाओं पर खरे उतर पाएंगे और इमोशनल होकर डिसीज़न लेने वाली कंडीशन तक जा पाएंगे। तो वो एक काम नहीं करना, बाकी सब बढ़िया है। इमोशनल डिसीजन मत लीजिएगा। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज सभी मामलों में ये दिन 80% का सपोर्ट दिखाता है। तो कर्क राशि, ये था आपका राशिफल 13 से 19 नवंबर तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. हेलो सिंह राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। सिंह राशि आपके लिए 13 नवंबर का जो दिन है ये कहता है संभाल कर चलिए वरना आपके गिरने की पॉसिबिलिटी है, मतलब फिसल जाएंगे जिस राह पर चल रहे हैं उस पर। यानी जो अचीव करना चाहते हैं, जो प्रयास कर रहे हैं, उन प्रयासों में थोड़ी सी अवेयरनेस की ज़रूरत है। ओवर कॉन्फिडेंस नहीं चलेगा। ये दिन ऐसा है जब लोग आपको मैनिपुलेट कर सकते हैं और उनके मैनिपुलेशन में आकर आप गलत डिसीज़न ले लेंगे, तो इस चीज़ से आपको बचना है। बाकी कुछ एक काम आपके डिले हो जाएंगे, लेकिन फिर भी आप सफलता की ओर अग्रसर रहेंगे। आपको लगातार कार्य करते रहने की ज़रूरत है। रिलेशन, एजुकेशन, इन दोनों में दिन बढ़िया है। सोशल इमेज को लेकर के थोड़ा सा सावधान रहने की आवश्यकता। 14 नवंबर का जो दिन है ये कहता है कि इस दिन आपके द्वारा लिए गए निर्णय की वजह से आप आगे बढ़कर जिस योजना परियोजना में कार्य करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। एक नई शुरुआत कर सकते हैं। ईश्वर की कृपा, अनुकंपा आप पर बनी रहेगी। कुछ एक मामलों में डिवाइन सपोर्ट भी आपको मिले, इसकी पॉसिबिलिटी है। इस दिन आपके द्वारा अपने ऊपर आत्मविश्वास के साथ बढ़ने की वजह से सफलता मिलनी तय है, लेकिन आप कदम आगे बढ़ाएं और आगे बढ़ते चले जाएं, तभी ये सफलता आपको मिलेगी। एक नई शुरुआत आप इस दिन करते हैं या इस दिन प्लान करके किसी और दिन करते हैं, इस दिन अगर नई शुरुआत की प्लानिंग करेंगे तो वो भी काम करेगा, इसको ध्यान रखिए। नब्बे परसेंट का सपोर्ट दिखाता है लाइफ के हर आस्पेक्ट पर ये। पंद्रह नवंबर का दिन कहता है कि आप सिचुएशनली चीज़ों को ऑटो एडजस्टमेंट होते हुए अपनी लाइफ में देखेंगे। ईश्वर आपके कई सारे मामलों को सेट कर देंगे। जहाँ जहाँ आपको ऐसा लगता था कि चीज़ें इम्बैलेंस्ड हैं, डिसबैलेंस हैं, वो सब बैलेंस या रीबैलेंस होती चली जाएंगी। आप दूसरों के बारे में अपनी कोई राय ना बनाएं, लोगों के बारे में ना ये सोचना है कि सामने वाले के दिमाग में क्या चल रहा है। एक प्री परसेप्शन, एक जजमेंटल वाले माइंडसेट से अगर आप हटने में, अपने आप को हटा ले जाने में कामयाब रहे तो आप अपने आप को यूटिलाइज और जस्टिफाई दोनों कर पाएंगे जिन कार्यों में आप अपने आप को लगाते हैं, और उसमें सफलता भी अकॉर्डिंगली मिल जाएगी। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, तीनों मामलों में पंद्रह तारीख हंड्रेड परसेंट सपोर्ट देता है। सोलह नवंबर कहता है कि इस दिन आप ईश्वर की कृपा के बिल्कुल पात्र रहेंगे, लेकिन अगर अहंकार नहीं आता है तो इस दिन अहंकार आपका सबसे बड़ा दुश्मन होगा। लोग आपकी बातों को मान सकते हैं, लोग मैनिपुलेट हो सकते हैं, लोग एडमायर कर सकते हैं आपको और आपकी रिस्पेक्ट पहले से ज़्यादा बढ़ सकती है। लोगों को भी अप्रिशिएट करिए, उनकी पीठ थपथपाइए अगर वे आपकी तारीफ़ करते हैं तो। आपको अपने आप को एक पैर ज़मीन पर टिका कर रखने वाले व्यक्ति के रूप में स्थापित करने की ज़रूरत है, तभी लोगों का और ईश्वर का सहयोग लगातार आपको बनेगा और आप जो चाहते हैं वो सफल हो जाएंगे उस कार्य में। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज सब में हंड्रेड परसेंट सपोर्ट करेगा अगर आप अहंकारी नहीं हैं, घमंड नहीं करते हैं तो। और अगर आप ईगो करते हैं तो सपोर्ट गिर के दस परसेंट रह जाएगा। सत्रह नवंबर का जो दिन है ये कहता है कि इस दिन आपको किसी प्रकार की असुविधाजनक स्थिति या दुविधाजनक स्थिति का सामना करना पड़ेगा। लोग आपके लिए थोड़े मोड़े प्रॉब्लम्स को क्रिएट करके दे सकते हैं, आप हल्के फुल्के ढंग से उस प्रॉब्लम से निकलने की कोशिश करिए। बहुत सीरियस आपको नहीं होना। एक आर्गूमेंट हो जाता है, हल्के फुल्के ढंग से आर्गूमेंट ख़त्म कर दीजिए, मान जाइए उनकी बात को, ठीक। उनने कहा वो सूरज नहीं चांद, बोला हाँ ठीक चांद है, हमने आपकी बात से एग्री कर लिया, आर्गूमेंट ख़त्म। झगड़े की स्थिति में भी नहीं जाना है। और जिन कार्यों में आपने अपने आप को लगाया है, कार्यों में, टास्क में, उन कार्यों में स्थिति कितनी भी आपके अगेंस्ट हो, पीछे हार मान के हटना नहीं है, सफलता आपको मिल के रहेगी अगर आप पीछे नहीं हटते तो। फिफ्टी परसेंट का सहयोग पॉजिटिवली लाइफ के हर एस्पेक्ट में और फिफ्टी परसेंट का निगेटिव भी है। तो चीज़ों को निगेटिव करेंगे तो वो एक्टिवेट हो जाएगा, पॉजिटिव करेंगे तो वो एक्टिवेट हो जाएगा। अठारह नवंबर का दिन कहता है कि इस दिन आपकी आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर होनी शुरू हो जाए, इसकी पॉसिबिलिटी है। प्रॉस्पेरिटी की ओर बढ़ेंगे, रुका हुआ धन आने की संभावना है, खर्चे थोड़े बढ़ेंगे, परिवार में अपनी जिम्मेदारियों को पूरा कर पाएंगे। किसी सदस्य के स्वास्थ्य में परिवार में यदि समस्या थी तो उसमें भी आपको सुधार देखने को मिल जाएगा। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में 100% सपोर्ट दे रहा है। 19 नवंबर का दिन ये बताता है कि इस दिन आप एक नई शुरुआत कर सकते हैं। एक साथ कई मामलों को मैनेज करने की कैपेबिलिटी भी आप में रहेगी। आप अपने आत्मविश्वास में मंत्रमुग्ध से रहेंगे और ये मंत्रमुग्धता आत्ममुग्धता नहीं है जो आपको सेल्फ कॉन्फिडेंस देगी और आगे बढ़ने की प्रेरणा लगातार बनी रहेगी। ये दिन बहुत अच्छा है, आपको आगे बढ़ना चाहिए और अपने ऊपर इतना विश्वास करिए कि जिस काम को आपने ठाना है उसे आप कम से कम कंप्लीट तो कर ही ले जाएंगे, इससे कम पर समझौता नहीं। और बिल्कुल ऐसे ही ये दिन होने वाला है। रिलेशनशिप को लेकर ये दिन 100% का सपोर्ट देगा, जबकि एजुकेशन के मामले में 70% और सोशल इमेज के मामले में 80% का सपोर्ट बना हुआ है। तो सिंह राशि, ये था आपका राशिफल। 13 से 19 नवंबर तक का राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. हेलो कन्या राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। कन्या राशि आपके लिए 13 नवंबर का जो दिन है ये अपने अंदर और ज़्यादा स्ट्रेंथ को महसूस करने का है, क्योंकि इस दिन आपको एक ऐसे चैलेंज का सामना करना पड़ सकता है जो शुरुआत में आपको थोड़ा सा घबराहट दे दे, लेकिन जब आप चैलेंज को एक्सेप्ट करके उसका सामना करते हैं, स्वीकार करके उसमें काम करेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ, आपकी लर्निंग स्किल बढ़ रही है, आप अपनी क्षमता को बेहतर इस्तेमाल कर पा रहे हैं, आप अपने आप को एक ऐसे पर्सन के रूप में देखेंगे जो अपनी योग्यता को पहले नहीं समझ पा रहे थे या नहीं पा रही थी, तो उसे इस्तेमाल करेंगे। इन चीज़ों के अलावा आप उन लोगों के साथ भी डील कर ले जाने में कामयाब रहेंगे जिन लोगों को आप काफ़ी डिफ़िकल्ट मानते हैं। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में तीनों मामलों में 80% का सपोर्ट बनाता है। 14 नवंबर का जो दिन है ये कहता है कि इस दिन आपके द्वारा लिए गए निर्णयों की वजह से आपके जीवन में एक ऐसा परिवर्तन आएगा जो आगे बढ़कर आपको सफलता के मार्ग पे ले जाएगा। एक व्यापारिक यात्रा या कहीं दूर से कोई समाचार, शुभ समाचार प्राप्त होने की संभावना बनती है। इस दिन लोग आपको अप्रिशिएट करेंगे, हालांकि आप थोड़ा स्वार्थी रहेंगे जो कि ठीक है, एक्सेप्टेबल है, लेकिन उस स्वार्थ की वजह से आप अपने कार्यों को ऑन टाइम कंप्लीट करने में कामयाब हो जाएंगे। अगर आप सचमुच स्वार्थी हो जाते हैं तो। स्वार्थी का मतलब दूसरे का नुकसान करना नहीं, स्वार्थी का मतलब जो अपना फ़ायदा देख रहा है, दूसरा कहीं है नहीं, मेरा फ़ायदा कहाँ है, बस बात खत्म हो गई। स्वार्थी, स्व अर्थ, दूसरे का नुकसान नहीं।
और इस चीज़ में आपको इतना ध्यान रखना है कि जब आप अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए या अपने लक्ष्य को बना रहे हों, लक्ष्य को हासिल करने के लिए काम कर रहे हों या लक्ष्य को बना रहे हों, तो आपको दूसरों की बातों में मैनिपुलेशन अपने मन में नहीं लानी है। रिलेशन में ये दिन थोड़ा सा कमज़ोर है, 50% का सपोर्ट, बाकी एजुकेशन और सोशल इमेज के मामले में फुल सपोर्ट बनाया है। 15 नवंबर का दिन कहता है कि एक ऐसी परिस्थिति का सामना करना पड़ सकता है जो आपने एक्सपेक्ट नहीं की थी। तो एक अनएक्सपेक्टेड सिचुएशन जो आपके बिना बुलाए आपके जीवन में उतरेगी, आपके जीवन के किसी एक चैप्टर को क्लोज आउट करेगी और नए चैप्टर को ओपन करेगी। ये क्लोजिंग छोटी सी होगी लेकिन फिर भी आपको नापसंद आए इसकी पॉसिबिलिटी है, बट आप इसे एक्सेप्ट करें ईश्वर की मर्जी मानकर, क्योंकि यहीं से आगे की राह बेहतर तरीके से आपके जीवन में आने वाली है और ये सिचुएशन, ये बेहतर राह आपके जीवन को नए ट्रांसफॉर्मेशन की ओर भी ले जाएगी। तो ये दिन इस तरह का है, सुनने में बड़ा अच्छा लगा लेकिन ये बुरा दिन है, बिल्कुल सपोर्ट नहीं करता। 10% का सपोर्ट है लाइफ के हर एस्पेक्ट में, इसलिए अपने डेली रूटीन पर बने रहें, यही ज़्यादा ज़रूरी है। 16 नवंबर का जो दिन है ये कहता है कि इस दिन आप एक ऐसी सिचुएशन का सामना करेंगे जहां आपको लगेगा आप घिर गए हैं समस्याओं में और ये समस्याएं आपके जीवन से ख़त्म नहीं हो रही हैं। तो इस समय में आपको बस क्या करना है कि जो नेसेसरी है, ज़रूरी है, बस उस पर फोकस करिए, बाकी चीज़ों पर फोकस मत करिए। अगर आप नेसेसिटीज़ पर फोकस करके काम करते हैं तो आपकी कई सारी समस्याओं का सुलझना आपके लिए आसान होगा और आप बेहतर काम कर ले जाएंगे। और अगर एक के बाद एक समस्या आती है तो जो सबसे बड़ी और ह्यूज प्रॉब्लम है उसको ही रिजॉल्व करने की कोशिश करें। स्वास्थ्य लाभ भी इस दिन होने की पॉसिबिलिटी है और टूटे हुए रिलेशन के फिर से जुड़ने की संभावना है। ये दिन 40% का सपोर्ट करेगा लाइफ के हर एस्पेक्ट में। 17 नवंबर का जो दिन है कहता है ईश्वर की कृपा के तदनुरूप आपके अंदर एक ऐसी क्षमता का विकास होगा जिससे आप सिचुएशन को मैनिपुलेट कर पाएंगे, लोगों को मैनिपुलेट कर पाएंगे, खुद को मैनिपुलेट कर पाएंगे, अपनी आदतों को बदल सकते हैं। तो आप इस दिन को जैसा चाहेंगे ये वैसा घूमेगा। अगर आप घुमाते हैं तो ठीक है, नहीं घुमाते तो वैसे का वैसा ही रह जाएगा जैसे का तैसा था। तो रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज सभी मामलों में ये दिन 100% का सपोर्ट बनाता है। अब बात करते हैं आपके लिए 18 नवंबर की। 18 नवंबर का जो दिन है ये कहता है कि आप इस दिन बड़े सॉफ्ट हार्टेड पर्सन रहेंगे। आपको एक सुखद समाचार प्राप्त हो सकता है, पुराने मित्र अथवा रिश्तेदार से मिलना हो सकता है, एक्स लवर के बारे में एक इन्फॉर्मेशन मिल सकती है जो आपको अंदर तक झकझोर देगी। खैर उससे कुछ होगा वोगा नहीं, बस केवल एक इन्फॉर्मेशन मिलेगी, अरे उसकी शादी होगी, हाय दैया उसकी शादी हो गई, ये भी झकझोरना हुआ। <laughs> कुछ भी हो सकता है।
इस दिन आप देखिए प्रॉब्लम कहाँ है वो समझें। ये दिन इतना बढ़िया है कि आप बहुत कुछ बहुत बेहतर तरीके से कर पाएंगे, लेकिन जब एग्जीक्यूट करने की बारी आएगी, काम को करने की, तो थोड़ी कामचोरी मन में आ जाएगी। इस कामचोरी से आपको बचना है। बाकी कोई प्रॉब्लम इस दिन में नहीं है, ये दिन फुल सपोर्ट करता है। अब अगर आप कामचोरी करें तब तो फिर खा गया मामला, काम खत्म। 19 नवंबर का जो दिन है ये कहता है कि इस दिन आप सिचुएशनली ओवरकम करेंगे चीज़ों में। आप अपने एक टारगेट को अचीव करने की कोशिश करेंगे और दूसरा आपके सामने आकर खड़ा हो जाएगा। सिचुएशनली ओवरकम करना है आपको। कैसे? मेरा टारगेट नंबर वन कंप्लीट हो, फिर मैं टारगेट नंबर टू पर काम करूंगा। उससे पहले नंबर टू पर काम नहीं करना। नंबर टू बहुत अच्छा, हमने नोट डाउन कर लिया नोटबुक में, हम इस पर बाद में काम करेंगे, पहले ये पूरा हो जाए। समझ में आ गया? मार्केट में खरीदने गए थे सेब, एप्पल, एप्पल नहीं सेब, एप्पल से कुछ और समझ लेते हैं लोग। मार्केट में खरीदने गए सेब, आपको रास्ते में तरबूज दिख रहा है, पहले सेब ले लो भाई। अभी तरबूज के चक्कर में झोला फुल हो जाएगा, फिर आप सोचोगे रखेंगे कहाँ, ये तो बहुत बड़ा है, झोला ही भर गया हमारा, चलो घर चलो, गड़बड़ हो जाएगी। घर आके पता चलेगा कि डांट खा गए कि तरबूज का काम अभी नहीं था, गड़बड़ हो गई है ना, कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाएगी। तो एक टारगेट पर काम करें। अच्छा, इसके साथ साथ ये याद रखें कि जीवन में आपने क्या अर्जित किया है, क्या हासिल किया है। अपने बारे में एक अवेयरनेस बनानी है, वो अवेयरनेस आपको मोटिवेट करेगी और डीमोटिवेशन से बचा कर रखेगी। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में तीनों मामलों पर 80% का, 80% का सपोर्ट बनाता है। तो कन्या राशि, ये था आपका राशिफल 13 से 19 नवंबर तक का राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. हेलो तुला राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। तुला राशि आपके लिए 13 नवंबर का जो दिन है ये कहता है कि आप अपनी महत्वाकांक्षाओं को एक उड़ान देते हैं तो सफलता आपके चरण चूम सकती है, लेकिन आप अपनी महत्वाकांक्षाओं को उड़ान तो दें, खुद पर डर करके बैठे रहना, किसी काम को करने से घबरा जाना, आगे ना बढ़ना, ये सब आपकी महत्वाकांक्षाओं की योजनाओं को फेल कर देगा। इसलिए स्वयं पर विश्वास करें, बस इतना काम करें। दूसरे लोगों के मामलों से खुद को दूर रखें, अपने काम से काम रहें और अपने काम में आगे बढ़ें, सफलता आपको मिल जाएगी। ये दिन 60% का सपोर्ट देता है लाइफ के हर एस्पेक्ट में। 14 नवंबर का जो दिन है कहता है कि एक सिचुएशन ऐसी आएगी जो आपके लिए चैलेंजिंग होगी। आपको लगेगा पता नहीं इस मामले में सक्सेस मिलेगी या नहीं, लेकिन उस चैलेंज को एक्सेप्ट करिए, क्योंकि सक्सेस मिलनी ही आपकी नियति है और सिर्फ नियति नहीं है बल्कि वो सिचुएशन आपको बहुत कुछ सिखा देगी, आपकी स्किल्स में इम्प्रूवमेंट आ जाएगी, आपके नज़रिए में परिवर्तन आ जाएगा।
डेली रूटीन के जो कार्य हैं उसमें आप अपने आप को इतना कैपेबल पाएंगे कि वो आपके लिए बाएं हाथ का काम होगा, इसलिए इस दिन को इस तरह से इस्तेमाल करिए। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज 80% का सपोर्ट दिखाता है। 15 नवंबर का दिन ये कहता है कि आप काफ़ी सॉफ्ट हार्टेड पर्सन रहेंगे जो दूसरों के बारे में भी पॉजिटिवली सोचेंगे, विचार करेंगे, लेकिन लोग आपको यूज़ करने की कोशिश कर सकते हैं। ऐसे लोगों से अपने आप को बचा कर रखना है। ज़रूरत पड़े तो उनको झिड़क दीजिए, उनको अपने से दूर कर दीजिए। इन चीज़ों के अलावा आपके मन में कई सारे विचार आएंगे, कई सारी योजनाएं आएंगी, लेकिन आप उस पर काम नहीं कर पाएंगे। मन में विचार का आना आपके बहुत पॉजिटिव है, बहुत फॉर्चुनेट है। उन विचारों को ज़रूरत पड़े तो जो ज़रूरी हैं, सारे वाले नहीं, जो ज़रूरी है उसको नोट करें कि मुझे ये काम ऐसे करना है, उस काम को वैसे करना है। इस वाले मामले में सिचुएशन को इस तरह मोड़कर अपने पक्ष में लाया जा सकता है। आप इस दिन एग्जीक्यूट कुछ भी नहीं कर पाएंगे, मन नहीं होगा, हेजिटेशन होगी या आपको एक अजीब सी थकान सी महसूस होगी। तो कोई बात नहीं, वो सब चलने दीजिए, फिर किसी और दिन काम करिएगा। लेकिन जो योजनाएं दिमाग में आई वो नोट तो कर लीजिए। इतना होने के बावजूद ये जो दिन है 15 तारीख, ये आपको फुल सपोर्ट देता है लाइफ के हर एस्पेक्ट में। मतलब अगर आप थोड़ा हिम्मत करके काम करते हैं तो सफल हो जाएंगे। 16 नवंबर का दिन ये कहता है कि आपके अंदर एक जुझारू, एक रिबेलियन पर्सन सामने आ जाएगा जो हार नहीं मानता। हार मानना आपको पता नहीं है, आप जानती नहीं है कि हार मानना कैसे होता है। सिचुएशन कुछ भी हो, मैं तो लड़के जीतूंगी, मैं तो लड़के जीतूंगा, ये वाली मेंटेलिटी आपकी आ जाएगी। और इस वाली मेंटेलिटी के साथ ही आपको कैरी फॉरवर्ड अपने आप को करना है, क्योंकि जीत इस दिन आपकी ही होनी है। आपके जुझारू व्यक्तित्व से आप सफलता के उस पायदान पर पहुंचेंगे या पहुंचेंगी जो आपके लिए सपने जैसा है। आपका अपना दृढ़ विश्वास आपको एक कदम आगे रखने में 16 तारीख को मदद करेगा। ये दिन relation, education, social image, business, property, job, हर मामले में फुल सपोर्ट बनाता है। 17 नवंबर का दिन ये बताता है कि इस दिन आप अगर अपने विवेक से निर्णय लेते हैं तो बहुत कुछ बेहतर कर पाएंगे। इस दिन आप दूसरों के मामलों से अपने आप को दूर रखें और दूसरों से सिर्फ सलाह मशवरा ले लें, लेकिन उनकी बातों का अक्षरशः पालन ना करें। ये दिन आपको इस प्रकार से सहयोग देगा जो आपको आगे बढ़ने में, अपने आप को इन्हेंस करने में, चीज़ों को बेहतर बनाने में मदद करने वाला है। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों में सेवेंटी परसेंट का सपोर्ट बनाता है। अच्छा जी, अब बात करते हैं 18 तारीख की। 18 नवंबर का दिन कहता है कि लोग आपको यूज़ करने, मैनिपुलेट करने और परखने, तीनों में से कुछ भी या तीनों करने की कोशिश कर सकते हैं। इस दिन आप आर्थिक मामलों में थोड़ी समस्याओं का अचानक से सामना कर सकते हैं, तो आपको पैनिक होकर घबरा कर कोई डिसीज़न नहीं लेना, मामले को पोस्टपोन कर देना है। क्यों? क्योंकि एक दिन बीतने के बाद ये सिचुएशन ऑटो रीसेट हो जाएगी, तो आपके डिसीज़न की ज़रूरत नहीं है। क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल कम से कम करें, लोगों को ना उधार देना है ना उनसे उधार लेना है, इसका ध्यान रखिएगा। इस दिन आप अपने रोज़मर्रा के कार्यों को एज इट इज़ करें और दूसरे लोगों को आप परखने की कोशिश मत करिएगा, गड़बड़ हो जाएगी, क्योंकि लोग ही आपको परख रहे हैं। आप इस दिन बड़े सॉफ्ट पर्सन होंगे, इसलिए परख नहीं पाएंगे। तो इसलिए रूटीन पर काम करिए, जो रूटीन है, रिस्क लेकर काम नहीं करना है। ये दिन 18 तारीख 60% का सपोर्ट दिखाता है लाइफ के हर एस्पेक्ट पर। और 19 तारीख 18 तारीख की सिचुएशन को रीबैलेंस करने के बाद आपको कहता है कि नए काम में आप हाथ डाल सकते हैं, शुरू कर सकते हैं और किसी काम को घुमा करके नए तरीके से हैंडल करना शुरू कर सकते हैं। इस दिन आप अपनी क्षमता, अपनी कैपेबिलिटी पर और ज़्यादा विश्वास करें, इसकी पॉसिबिलिटी है और आप उन कार्यों को करने के लिए मन से तैयार हो जाएंगे जो थोड़े असाध्य या मुश्किल की श्रेणी में आते हैं। इस दिन आपके द्वारा लिए गए निर्णय सही होंगे। लोगों के बारे में आपको किसी से बातचीत नहीं करनी और अपनी योजना दूसरों को नहीं बतानी है। इस दिन आपके द्वारा लिए गए निर्णय आपको आगे बढ़ने में और कॉन्फिडेंट रहने में सहयोग देंगे। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, तीनों मामलों में यह दिन 90% का सपोर्ट बनाता है। तो तुला राशि, ये था आपका राशिफल 13 से 19 नवंबर तक का राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. हेलो वृश्चिक राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। वृश्चिक राशि आपके लिए 13 नवंबर का जो दिन है ये कहता है कि आप जिस महत्वाकांक्षा को पूरी करने के लिए इस दिन ठानेंगे वो पूरी हो, इसकी पॉसिबिलिटी है। इस दिन आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप अपनी योजना, महत्वाकांक्षा या टारगेट को अचीव करने के लिए साम दाम दंड भेद का इस्तेमाल कर सकते हैं। कंडीशन ये है, शर्त ये है कि आपकी सोशल इमेज खराब या डैमेज नहीं होनी चाहिए, बाकी सारी छूट। इस चीज़ के अलावा आपके द्वारा लिया गया निर्णय सही साबित होगा, आप दूसरों को मैनिपुलेट करने में कामयाब होंगे और अपने ग्रेस का इस्तेमाल करके चीज़ों को अपने पक्ष में मोड़ लाने की आपके अंदर कला होगी। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन सभी मामलों में ये दिन फुल सपोर्ट बनाए हुए हैं। 14 नवंबर का जो दिन है ये कहता है कि इस दिन आपके द्वारा सोचा तो बहुत कुछ जाएगा और जो 13 तारीख को अगर कुछ छूट गया तो उसे कैरी फॉरवर्ड करने की कोशिश करेंगे, लेकिन थोड़ा सा डिमोरलाइज हो जाएंगे इस दिन। इस वजह से, चूंकि डिमोटिवेट हो जाएंगे, इस वजह से आपके कार्यों में और रिजल्ट में वो सिंकिंग, वो तालमेल नहीं बैठ पाएगा। तो कुछ मामले डिले हो सकते हैं, पोस्टपोन हो सकता है, या आपको ये समझ में आ जाएगा कि अभी सफलता थोड़ी सी दूर है, तो वो जो थोड़ी सी दूर है वो सच में थोड़ी सी दूर है। उसके लिए आपको डिमोटिवेट नहीं होना, कॉन्फिडेंट रखना है अपने आप में और उस कॉन्फिडेंस के साथ आगे बढ़ना है। ये दिन रिलेशन और एजुकेशन में सहयोग देगा, लेकिन सोशल इमेज के मामले में कहता है सावधान रहें, क्योंकि आपको मैनिपुलेट किया जा सकता है। पंद्रह नवंबर के दिन आप अपने मन को एक नए प्रकार के असमंजस की स्थिति में पाएंगे, जहां आपका मन हाँ और ना के बीच में भंवर जाल में फंस जाएगा। कुछ मामले जिसमें आपका मन कहेगा हाँ हाँ ठीक है और ना ना नहीं ठीक है वाली कंडीशन, तो इस हाँ ना की कंडीशन को अगर आप ऑब्जर्व करेंगे, सबसे पहले ऑब्जर्व करना है कि क्या चल रहा है, मैं मैं क्या सोच रही हूँ, क्या सोच रहा हूँ, ऐसा। तो जब आप ये करना शुरू करेंगी तो आपको फील हो जाएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि ये सब आपके दिमाग में चल रहा है एक वहम की तरह से। ग्राउंड पर चीज़ें ठीक हैं और सच में ग्राउंड पर चीज़ें ठीक हैं, क्योंकि जो आपने सोचा है उसे एग्जीक्यूट करिए, अपनी योजना अपने प्लान के अनुसार काम करिए, सफलता इस दिन आपको मिल जाएगी। आपके डेली रूटीन्स में कोई समस्या नहीं है और उसमें चीज़ें आपके पक्ष में बनी हैं। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन सभी मामलों में ये दिन 80-90% सपोर्ट दे देगा। 16 नवंबर का जो दिन है, कहता है कि कुछ इम्बैलेंस सिचुएशन वापस से रीबैलेंस हो जाएगी और आपके किए गए कार्यों में जो भी कार्य आप कर रहे हैं, जिस चीज़ में आप अपने आप को लगाते हैं, जिस चीज़ को हासिल करने के लिए, जो सफलता प्राप्त करने के लिए कार्य करते हैं, उन कार्यों का सही प्रतिफल इस दिन आपको मिले, इसकी फुल पॉसिबिलिटी बनी है। और इस दिन आपके द्वारा एक सही निर्णय भी लिया जा सकता है जो आपके आने वाले समय और भविष्य दोनों को सही दिशा और दशा दोनों दे सकता है। ईश्वर की कृपा आपके ऊपर इस दिन बनी है, इसलिए कोई भी अनैतिक कार्य ना करें, इसका ध्यान रखें। बाकी relation, education, social image, business, job, property, इन सभी मामलों में ये दिन फुल सपोर्ट बनाता है। सत्रह नवंबर का दिन कहता है कि आपका ज़रूरत से ज़्यादा महत्वाकांक्षी हो जाना या अपने अंदर बड़बोलापन लाना या ओवर कॉन्फिडेंस लाना, दोनों ही ये सब चीज़ें आपके लिए नुकसानदेह स्थितियां ला सकती है, इसलिए सावधान रहें। इस दिन आपको चाहिए कि आप दिखावा बिल्कुल भी ना करें, बस जो काम आपको करना है उसे करें। और कुछ मामले आपके टाल मटोल में चले जाते हैं, डिले हो जाता है, प्रोक्रेस्टिनेशन इस दिन आप पर हावी रहता है, तो इससे घबराएं बिल्कुल नहीं, बस आप धीरे धीरे कोशिश करते रहें, आगे चल करके चीज़ें ऑटो सेट हो जाएंगी। दूसरे लोग इस दिन आपको मैनिपुलेट करने में कामयाब हो सकते हैं, इसलिए दूसरों की बातों को सुनकर निर्णय नहीं लेना है। बाकी एजुकेशन और रिलेशनशिप के मामले में सत्रह तारीख बिल्कुल ठीक बना है। अठारह नवंबर का जो दिन है ये कहता है कि इस दिन आपके द्वारा जो आप डिसीजंस लेंगे उस डिसीजन के बेसिस पर आपका वर्तमान और भविष्य दोनों बेहतर होगा। आर्थिक मामलों में एक प्रगति की संभावना या एक नए डोर का ओपन होना यानी एक नई अपॉर्चुनिटी का खुलना आपके लिए पॉसिबल होगा। कार्य क्षेत्र में यानी अगर जॉब करते हैं तो सीनियर ऑफिसर का सपोर्ट आपको मिले इसकी पॉसिबिलिटी है। बिजनेस में आपको सिचुएशन या ईश्वर आपकी मदद करें इसकी संभावना। घरेलू मामलों में घर के मुखिया का सहयोग मिल जाने की संभावना है। जिस कार्य को हाथ मिलेंगे उसमें सफलता मिलेगी। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन सभी मामलों में यह दिन सहयोग देता है, लेकिन कहता है कि आप अहंकार में ना आएं, इस बात का ध्यान रखें। अब 19 तारीख का दिन जो है ये कहता है टू वे सिचुएशंस को बहुत बढ़िया मैनेज कर ले जाएंगे। अपने आप को किसी नए काम के लिए तैयार करना चाहते थे और उस काम में एक योजना चाहिए या योजना बन गई है, काम को शुरू करना है करना है तो उसके लिए भी ये दिन सपोर्ट करेगा। आप दो मामलों को एक साथ बहुत आसानी से हैंडल करने में कामयाब रहेंगे, लेकिन इस दिन एक साथ तीन चार मामलों को मैनेज नहीं कर पाएंगे, तो दो दो का सेटअप बनाकर चलें, बढ़िया रहेगा। जो चीज़ें छूट गई, चली गई, हट गई, पास्ट में चली गई, वो लौट के नहीं आने वाली, तो उनका रोना नहीं रोना है, ना उनके बारे में पछतावा करना है, बस आगे बढ़ते रहने का माइंडसेट रखिए। रिलेशनशिप जो वन टू वन है उसमें बहुत इंप्रूवमेंट मिलेगी, बिजनेस पार्टनर के साथ भी चीज़ें बेहतर हो जाएंगी और लाइफ में काफ़ी कुछ ऑटो सेट भी हो जाएगा। तो कुल मिलाकर ये दिन लगभग 80% का सपोर्ट देता है आपको लाइफ के हर एस्पेक्ट में। तो वृश्चिक राशि, ये था आपके लिए राशिफल 13 से 19 नवंबर तक का राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। बाय बाय। हेलो धनुराशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। धनुराशि आपके लिए 13 नवंबर का जो दिन है ये एक पॉज मोमेंट को ले आएगा। आपके चलते हुए काम रुक सकते हैं, बना बनाया खेल बिगड़ने वाली स्थिति दिख सकती है, लेकिन ये टेम्परेरी मोमेंट है जो एक दिन में समाप्त हो जाएगा। हाँ जी, एक दिन में समाप्त हो जाएगा। इसलिए पैनिक होकर, घबरा कर, डर कर कोई निर्णय नहीं लेना है। ये दिन आपको भौतिक जगत में, इस मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में बिल्कुल सपोर्ट नहीं करता। इसलिए इस दिन को आप मान के चलें कि ये दिन आपका, देखिए बुरा तो नहीं कहूँगा, लेकिन ये मानकर चलें कि सहयोग नहीं दे रहा है। सहयोग किस चीज़ में देगा? स्पिरिचुअल चीज़ों में। मंदिर चले जाइए, भगवान के दर्शन करिए, भगवान का कुछ ग्रंथ वगैरह पढ़ लीजिए, पाठ कर लीजिए, किसी स्तोत्र को, कोई सूक्त वगैरह याद करना है, उसकी मीनिंग जाननी है, वो कर लीजिए, गीता के एक दो अध्याय पढ़ लीजिए। इन चीज़ों में ये बहुत बढ़िया रहने वाला है। मेडिटेशन करिए, बहुत अच्छा रहेगा। तो कुल मिलाकर के भौतिक मामलों में ये बिल्कुल सपोर्ट नहीं देता, जीरो, लेकिन स्पिरिचुअल मामलों में हंड्रेड परसेंट सपोर्ट देता है। चौदह नवंबर का जो दिन है ये कहता है कि इस दिन आप कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करने वाली मेंटेलिटी में होंगे और आपके द्वारा लिए गए निर्णय होंगे तो अच्छे, लेकिन एग्जीक्यूट करने के लिए, उस पर काम करने के लिए आपको किसी का साथ चाहिए या किसी की ज़रूरत है, तो उस चीज़ पर बाद में विचार करिएगा। पहले अपने निर्णय को या आपकी जो योजना है उस पर थोड़ा विचार करें कि ये कितनी बेहतर है और इसमें कुछ सुधार की ज़रूरत है या नहीं। एक बार आपकी योजना फुल प्रूफ हो जाती है तो फिर उस पर आप काम कर सकते हैं या करवा सकते हैं और सफलता अर्जित कर सकते हैं। दूसरों के मामलों में तब तक नहीं जाना है जब तक कि वे मुंह खोलकर मदद नहीं मांगते हैं। देख रहे हैं प्रॉब्लम है, रहने दीजिए, जब वो मदद मांगे तो बिल्कुल मदद कर दीजिए, फिर पीछे भी नहीं हटना है। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज सभी मामलों में फुल सपोर्ट बनाए हुए हैं। 15 नवंबर का दिन कहता है कि आप चाहें या ना चाहें चीज़ें आपके पक्ष में मुड़ती जाएंगी और सिचुएशन चूंकि आपके पक्ष में मुड़ रही है तो आप उसको अगर मैनेज करते हैं तो सिचुएशन या वो मामले आपको बेहतर रिजल्ट देते चलेंगे। लेकिन आप मैनेज नहीं करते तो अपॉर्चुनिटी आती जाती और निकलती जाती, आप सिर्फ देखते रहेंगे, कुछ कर नहीं पाएंगे। तो इसलिए इस दिन को यूटिलाइज करिए। हालांकि इस दिन को यूटिलाइज करने के लिए सारी चीज़ें आपको नहीं करनी, योजना बेहतर बनानी है, काम करना भी है, करवाना भी है और सफलता भी अर्जित करनी है। ये दिन आपको, अगर आप खाली बैठते हैं, बिल्कुल भी अपॉर्चुनिटीज़ का इस्तेमाल नहीं करते तो 10% का सहयोग, और अगर उनका इस्तेमाल कर कर सकते हैं या करते हैं तो 100% का सहयोग देगा। मतलब 10% से 100% का वोलाटाइल सपोर्ट मिल रहा है लाइफ के हर एस्पेक्ट में। 16 नवंबर का दिन कहता है कि आपकी सोशल इवैल्यूएशन बढ़ जाएगी, सोशल मामलों में लोग आपको और एक्सेप्ट करेंगे और आपकी जो एक मार्केट वैल्यू है या सोशल वैल्यू है वो बढ़ेगी, आपके सम्मान में वृद्धि होगी। आपके द्वारा लिए गए निर्णय जो कि आप चाहेंगे तो लेंगे, नहीं चाहेंगे तो फिर पोस्टपोन कर सकते हैं, उसमें सफलता मिलेगी। इस दिन आपके द्वारा लिए गए डिसीजंस के बेसिस पर फ्यूचर में आपको और ज़्यादा लाभ मिले इसकी संभावना है। ये एक ऐसा दिन है जो आपको व्यापारिक आर्थिक मामलों में भी सफल बनाएगा। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में ये दिन 90-100% का सपोर्ट बनाता है। अब बात करते हैं 17 तारीख की। 17 नवंबर का जो दिन है ये कहता है कि इस दिन आप दूसरों के मामलों को अगर पहले निपटाने की कोशिश करते हैं तो गड़बड़ हो जाएगी। पहले अपनी नैया खेएं, अपनी नैया को किनारे लगाएं, आपकी नैया किनारे लग जाए तब दिमाग लगाएं कि अब दूसरे की नैया किनारे कैसे लाया जाए, क्योंकि दूसरे की नैया को किनारे लगाने में पूरी ऊर्जा खत्म हो जाएगी, उनकी नाव किनारे आप मझधार में फंस जाएंगे। इस बात का ध्यान रखिए। अपने आप में गिल्ट नहीं लेना अगर आप अपनी चीज़ों को प्रायोरिटी पर लेकर चलते हैं, और न दूसरों को इस बारे में बहुत ज़्यादा सफाई देनी है कि आप अपने मामले पहले क्यों डील कर रहे हैं। सिंपल सी बात है भाई, मेरा काम मुझे पहले करना है, मेरा हो जाए फिर मैं आपका करूँगा। मुझे भूख लगी है, मैं पहले खाना खा लूँ फिर आपको खिलाऊँगा, मैं आपको खिलाऊँ फिर खाऊँ, गड़बड़ हो सकती है ना। इस चीज़ को ध्यान रखें।
बस इसके अलावा कोई और बड़ा इशू इस दिन नहीं है। डेली रूटीन के कार्यों में सफलता रहेगी और अगर आप जो कहा उस बात को मानते हैं तो 70 परसेंट का सपोर्ट लाइफ के हर एस्पेक्ट में मिलेगा और अगर दूसरों के मामले हैंडल करते हैं तो आपको सपोर्ट 30 परसेंट ही रह जाएगा। अब बात है 18 तारीख की। धनु राशि आपके लिए 18 नवंबर का जो दिन है ये कहता है कि अच्छा जी, ये कहता है कि सिचुएशन में आपको ऐसा लगेगा कि आप कुछ कर नहीं पा रहे या कुछ मिसिंग सा है, छूट गया है। वो जो मिसिंग सा है वो सिर्फ मन का भ्रम है, उसको जाने दीजिए। और जो आप कुछ कर नहीं पा रहे ये सिर्फ आपकी अपनी एक आ, इसको क्या कहते हैं कि आ, अपने पुरुषार्थ, अपने आत्मविश्वास पर शक होना, वही एक सिचुएशन है। तो यहाँ आपको सिर्फ इतना करना है कि ईश्वर पे भरोसा करिए, ईश्वर पर भरोसा करिए कि ठीक है यार, हम काम कर रहे हैं, अपना कर्म करते हैं, जो होगा भगवान देख लेंगे। और जब आप ऐसा करते हैं तो आपको डिवाइन सपोर्ट मिल जाएगा। Basis of that divine support आप सफल भी हो जाएंगे, आगे भी बढ़ जाएंगे और जिस आ, अपने अंदर की कैपेबिलिटी को इस्तेमाल करने में घबराहट हो रही थी उसे 100 परसेंट एबिलिटी के साथ यूज़ करके सफलता अर्जित कर पाएंगे। हालांकि ये दिन 40 परसेंट का बेसिक सपोर्ट बनाता है लाइफ के हर एस्पेक्ट में, लेकिन एक बार जब आप काम शुरू करते हैं तो डिवाइन सपोर्ट जब एड ऑन होगा तो ये सपोर्ट 100 परसेंट प्लस निकल जाएगा। 19 नवंबर का दिन ये कहता है कि ईश्वर की सीधी कृपा आपके ऊपर है। आप दूसरे लोगों से अपने आप को अलग और एक अलग व्यक्तित्व के पर्सन के तौर पे फील कर पाएंगे। सत्य का साथ देना है, निस्वार्थ रहना है, गलत और झूठों का साथ नहीं देना है, इसका ध्यान रखिए। आपके अंदर कई सारे विचार आएंगे, अपने मन के भाव, अपने विचारों को दूसरों से शेयर नहीं करना, क्योंकि लोग इससे आपके बारे में नाहक के परसेप्शन बनाएंगे जो आपको पसंद नहीं आएगा। इस दिन आप कुछ अध्ययन करने के लिए आप अपने आप को आगे ले जा सकते हैं तो उसको करें, आपको करना चाहिए, बहुत बढ़िया दिन है अध्ययन के लिए। इसके अलावा प्रेम प्रसंग या रिलेशनशिप इनबिल्ट इनहेंस और स्टेबल करने के लिए भी ये दिन बहुत बढ़िया सपोर्ट करेगा। नए कार्यों में शुरुआत करने हेतु अच्छा दिन है और साथ ही साथ नए कार्यों के लिए योजना बनाने हेतु भी ये दिन बहुत सपोर्टिव है। रिलेशन में, एजुकेशन में, सोशल इमेज में, इन सभी में ये दिन 100 परसेंट का पूरा सपोर्ट बना करके रखेगा। तो धनु राशि, ये था आपका राशिफल 13 से 19 नवंबर तक का राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। बाय बाय। हेलो मकर राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। मकर राशि आपके लिए 13 नवंबर का जो दिन है <clears throat> ये कहता है कि आप अपनी लालसा से अगर बाज आ जाते हैं तो जीवन में बहुत कुछ अर्जित कर ले जाएंगे, लेकिन अगर लालच में पड़ जाते हैं तो सब हो जाएगी गड़बड़।
इसलिए लालच में नहीं आना। इस दिन आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप सिर्फ अपने मामलों को मैनेज करें। कभी-कभी हम दूसरों की मदद बड़ी लालच से करते हैं कि हम उसकी मदद करें, हमारी तारीफ होगी, हम उसकी हेल्प करेंगे, वाह क्या बात है, हमारा नाम हो जाएगा। ये सारी चीज़ें गड़बड़ कर देंगी। इसके अलावा दूसरे का हम हक मार लें, हमारा लाभ जल्दी हो जाएगा, ये भी नहीं करना है, ठीक है। लालच नहीं करना, न यश का लालच न लाभ का लालच, बस अपने काम को निपटाइए। अब आता है निस्वार्थ भाव। इसके बाद कि हम अपने को छोड़ें और उसकी मदद कर दें। उसकी मदद करने के चक्कर में आप अपनी मदद भी नहीं कर पाएंगे और उसकी तो हो नहीं पाएगी, क्योंकि ये दिन आपके लिए पूरा निगेटिव है। नकारात्मक जंजीरों में आप बंधे और उस नकारात्मक जंजीरों में बंधे होकर जब आप किसी की इस दिन मदद करेंगे तो दूसरे को आपकी अच्छी बात भी बुरी लग जाए, इसकी पॉसिबिलिटी है। इसलिए बस अपने अपने मामले को ध्यान दीजिए, उसका तो भूल जाइए, सिर्फ अपनी गाड़ी को आगे बढ़ा लीजिए। दूसरे की गाड़ी कहाँ है, कैसे है, क्या है, सिम-, सिंपल समझिए ना, एग्जाम्पल के तौर पे आप ट्रैफिक में हैं, आपकी गाड़ी के लिए जगह मिल गई, अपनी गाड़ी निकालिए, वो निकल जाए भूल जाइए, रहने दीजिए उसको, आप निकल जाइए हाईवे पर एकदम फर्राटा। वो कितना पीछे हैं इसकी परवाह मत करिए, आप जानबूझ के तो नहीं पिछाड़ रहे, आप बस रास्ता खुल गया अपना लेकर निकल गए, आपने जानबूझ के तो नहीं किया ना, बस इतना ध्यान रखना है। अगर इतना ध्यान रखते हैं तो इस दिन को सही तरीके से इस्तेमाल कर ले पाएंगे, अदरवाइज ये दिन पूरा निगेटिव है और कोई सपोर्ट नहीं करता लाइफ के किसी भी एस्पेक्ट में। चौदह नवंबर का दिन ये कहता है कि इस दिन आपके मन में एक उत्कंठा, एक लालसा होगी कि मैं कुछ करके दिखाऊं। अच्छी बात है, करिए, वो दिखेगा, करिए वो दिखेगा। यही इस दिन का की है, यही इस दिन को खोलने की चाबी है। आपको दिखाने के लिए नहीं करना है, दिखाने की लालसा हो वो नहीं करना है। करिए, जो करना है वो करिए, वो होता जाएगा और रिजल्ट दिखता जाएगा, लोग अप्रिशिएट करते जाएंगे। ये इस दिन की चाबी है, ऐसा ही करना है। इस दिन दूसरों की बातों में आना बिल्कुल नहीं है, दूसरों से सलाह ही मत मांगिए, भूल जाइए उनको, क्योंकि लोग ऐसी रिडिकुलस एडवाइस आपको देंगे और चाशनी में लिपटी हुई होगी, आपको लगेगा वाह इससे बढ़िया योजना कोई नहीं, और उस पर जैसे ही काम करेंगे आपको पता लगेगा कि कुल्हाड़ी पैर पे नहीं, पूरा पैर कुल्हाड़ी पर मार लिया है और वहाँ हो गई मुसीबत। तो इस चीज़ का ध्यान रखें, इससे बचें। ये दिन आपको सहयोग और असहयोग की मझधार में छोड़ता है और कहता है कि आप सही एग्जीक्यूट करते हैं तो सपोर्ट मिल जाएगा, वरना गड़बड़ हो जाएगी।
अब बात करते हैं पंद्रह तारीख की। एक ऐसी सिचुएशन जहां आप आने वाले भविष्य के लिए योजनाएं बनाएं और उस योजना की कुछ बारीकियों को ठीक भी करें, ध्यान भी दें कि मेरी योजना में क्या कमियां हैं, उसे ठीक कर लें। अगर ये करते हैं तो आपकी योजना कारगर होगी और आने वाले समय में आप जब इसी दिन या आगे जब इस योजना पर काम करेंगे तो सफलता मिल जाएगी। इस दिन धन लाभ के योग बनेंगे, आर्थिक प्रगति, व्यापार में या जॉब में तरक्की होने के चांसेस भी बनेंगे। पारिवारिक मामले अगर कहीं बिगड़े थे या कुछ मनमुटाव था तो वे सुलझें, इसकी संभावना है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में पंद्रह तारीख फुल सपोर्ट देता है। सोलह नवंबर का दिन कहता है कि इस दिन आप थोड़ा प्रॉस्पेरिटी की ओर बढ़ेंगे, रुके हुए धन के आने की पॉसिबिलिटी है और अधिक धन और इकोनॉमी में लाभ आपको मिले इसकी संभावना है। इस दिन आपके खर्च भी बढ़ेंगे, अनायास की चीज़ें, लग्जरियस प्रोडक्ट्स पर पैसे का जाना, इन चीज़ों की पॉसिबिलिटी है। इस दिन आप परिवार में अपने जिम्मेदारियों का सही निर्वहन भी कर पाएंगे। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज सभी में पूरा सपोर्ट देता है और साथ ही साथ परिवार के सदस्यों के स्वास्थ्य लाभ में भी पॉजिटिव आंसर दे रहा है। अब बात करते हैं सत्रह तारीख की। सत्रह नवंबर का दिन कहता है किसी रुके हुए काम को पुनः शुरू करने के लिए ये बढ़िया दिन है और साथ ही साथ इस दिन को आप इस्तेमाल कर सकते हैं किसी ऐसे मामले में अपने आप को लगा करके सिचुएशन को मैनेज करने में जो आपकी या किसी की भी गलती से अटक गया मामला था। होता है ना कि कभी-कभी सिचुएशन फंस जाती है, अब वहाँ से वो निकल नहीं रही सिचुएशन, तो उसे भी निकालने के लिए इस दिन को इस्तेमाल करें। ये दिन आपको आपकी प्रेजेंट या करंट सिचुएशन से एक स्टेप आगे ले जाकर खड़ा कर देगा, जहां से आगे का राह आपको नजर आने लगेगा। और चूंकि आगे की राह आपको नजर आने लगेगी, आपका पॉइंट ऑफ व्यू उस चीज़ को समझ लेगा, तो उस वजह से आप अपने काम को कर सकते हैं। इस बात का आपको ध्यान रखना है कि इस दिन आपके मन में अगर नकारात्मक विचार आते हैं, आते भी हैं, तो उन विचारों के साथ नहीं, बस अपनी योजना के साथ आगे बढ़ना है, सफल हो जाएंगे। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज सभी मामलों में यह दिन सपोर्ट करता है और साथ ही साथ नए काम को शुरू करने के लिए प्रेरित भी करता है। अठारह नवंबर का दिन ये कहता है कि आपको एक सुखद समाचार मिल सकता है। इसके अलावा इस दिन आपके द्वारा किए गए कार्य से दूसरों को थोड़ा सा अजीब लग सकता है, लोग अनकंफर्टेबल आपसे हो सकते हैं। लोगों की परवाह नहीं करनी, बस आप जो काम कर रहे हैं उसे करिए और पूरी शिद्दत, पूरी तन्मयता के साथ में करिए। रिजल्ट की परवाह बंद कर दीजिए, छोड़ दीजिए रिजल्ट को, ठीक है। जब आप रिजल्ट की परवाह बंद करके सिर्फ अपने काम पर, अपने कियारे पर काम करेंगे और इस बात को नहीं सोचेंगे कि आउटपुट क्या आएगा, तो आपका काम बिल्कुल सही होगा। कुछ एक मामलों में आपको लगेगा देरी हो सकती है, थोड़ी प्रोक्रेस्टिनेशन की कंप्लेन आपको अपने साथ हो सकती है। ये सारी चीज़ें होने के बावजूद बस बस आप लगे रहिए। दूसरे लोगों की राय पर इस दिन नहीं चलना है, इस बात को ध्यान रखिए। रिलेशन के मामले में यह दिन बहुत बढ़िया है, एजुकेशन के मामले में अच्छा है, लेकिन सोशल इमेज के मामले में ख़राब है। और अपनी योजना के अलावा दूसरों की योजना पर काम करने में तो सबसे बुरा है।
19 नवंबर का दिन ये कहता है इस दिन आप अपने ही भंवर जाल में फंस जाएं, इसकी पॉसिबिलिटी है। इसलिए आप जब कोई योजना अपने दिमाग में आए जिस पर आप काम कर रहे हैं और उस योजना पर काम करने के मतलब काम शुरू करने का माइंडसेट तो आ गया, साथ ही साथ आपको डाउट भी आ रहा है कि यार कहीं कुछ गड़बड़ ना हो जाए, तो रुकिए, सोचिए, फिर से सोचिए, उसकी कमियां देख लीजिए, क्योंकि वो योजना गलत होगी, उसे सुधारने की ज़रूरत है। एक बार आप अवेयर हो जाएंगे तो योजना सुधर जाएगी। दूसरे लोगों को लाभ पहुंचाने वाली मेंटेलिटी से हटना होगा, वरना आपका नुकसान हो जाएगा। दूसरे लोग आपको मैनिपुलेट कर सकते हैं, धोखा भी सीधे सीधे दे सकते हैं, इसलिए सावधान भी रहना है। इस दिन आप अपने ऊपर जितना विश्वास करके आगे बढ़ेंगे, ओवर कॉन्फिडेंस नहीं, अति आत्मविश्वास नहीं, सिर्फ विश्वास की ज़रूरत है। थोड़े से मानकर चलें सौ परसेंट में से सिर्फ बीस पच्चीस परसेंट आपके ऊपर अपना विश्वास रहेगा तो उतने से काम चल जाएगा और आप सफल हो जाएंगे और कोई समस्या नहीं होगी। ये दिन अगर आप अपने आप को गलत योजना के साथ सिंक कर लेते हैं तो बीस परसेंट सपोर्ट, और नहीं करते बच जाते हैं तो अस्सी परसेंट का सपोर्ट बनाएगा लाइफ के हर एस्पेक्ट में। तो मकर राशि, ये था आपका राशिफल तेरह से उन्नीस नवंबर तक का राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। बाय बाय। हेलो कुंभ राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। कुंभ राशि आपके लिए तेरह से उन्नीस नवंबर का जो दिन है, सॉरी आपके लिए तेरह नवंबर का जो दिन है, अच्छा जी देखिए ये चरणबद्ध तरीके से काम करने और सफलता अर्जित करने का है, जल्दबाजी करने की ज़रूरत नहीं। ये दिन आपके अनुसार चलेगा, आप जैसा बनाएंगे वैसा बन जाएगा। आप सोचेंगे अच्छा तो अच्छा, बुरा तो बुरा, आपकी मेंटेलिटी पर है। घबरा जाएंगे तो घबराहट भरा दिन हो जाएगा, कॉन्फिडेंट हो जाएंगे तो कॉन्फिडेंस भरा दिन हो जाएगा। इस दिन की शुरुआत में अगर आप ठानते हैं कि मैं फलाना काम को फलाना समय पर कंप्लीट कर ले जाऊंगी या कर ले जाऊंगा तो वो हो जाएगा। आपकी सोच के हिसाब से ये दिन चलेगा, इस बात को जानिए। और अस्सी परसेंट का सपोर्ट देगा लाइफ के हर एस्पेक्ट पे। जबकि चौदह नवंबर का जो दिन है आपके अंदर काफ़ी क्रिएटिविटी इन्हेंस कर देगा, आप काफ़ी क्रिएटिव होंगे। सोच, आपका कार्य, आपका तौर तरीका, बात करने का ढंग, इन सभी में एक क्रिएटिविटी नज़र आएगी। लोगों की परवाह नहीं करनी, लोग आपके बारे में पॉजिटिव या निगेटिव क्या सोचते हैं, आपको बस अपने ऊपर ध्यान रखना है और अकॉर्डिंगली काम को करना है, सफलता आपको मिल जाएगी। दूसरों के ऊपर अगर आप फोकस करेंगे तो हो जाएगी गड़बड़। हालांकि ये दिन आपको तीस परसेंट का फुल फ्लैश पॉजिटिव कॉन्फिडेंस देता है, जिसमें सत्तर परसेंट खाली है, ना पॉजिटिव ना निगेटिव, तो उसको इस्तेमाल करिए।
पंद्रह नवंबर का दिन कहता है कि इस दिन आप अगर अपने आप से घबरा गए तब गड़बड़ हो जाएगी। कभी-कभी हम अपनी कैपेबिलिटी से ही डर जाते हैं, हम अपनी ही क्षमता से घबरा जाते हैं, तो वो नहीं करना है। अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखिए, जिस कार्य को हाथ में लिया उसे करने की कोशिश करिए, सफलता आपको मिल जाएगी। आप अगर बहुत कुछ बड़ा नहीं करना चाहते तो जो आपका डेली रूटीन है, जो सोचा समझा प्लान है, उसी पर कायम रहिए और वो एज इट इज़ होता चला जाएगा बिना किसी रुकावट, बिना किसी परेशानी के। इस दिन जो समस्या है वो सिर्फ इतनी सी है कि आप ओवर परसेप्शन करें, ज़रूरत से ज़्यादा थिंकिंग करें दूसरों के बारे में, अपने बारे में, सिचुएशन के बारे में, सब गड़बड़ तभी होगी। अदरवाइज़ ये दिन आपको साठ परसेंट का सपोर्ट देता है लाइफ के हर एस्पेक्ट में, जो कि बहुत बढ़िया और पॉजिटिव है। अब बात है सोलह तारीख की। सोलह नवंबर का दिन है। ये कहता है एक सुखद समाचार जो आपके मन को अंदर तक प्रफुल्लित कर दे, खुश कर दे, ऐसा मिलने की पॉसिबिलिटी है। एक नई योजना के ऊपर काम शुरू कर दें, इसकी पॉसिबिलिटी है। इस दिन आप अपने लव रिलेशन में और ज़्यादा एक्सपेक्टेशन करने लगें, इसकी पॉसिबिलिटी है। हालांकि लव रिलेशन को लेके ये दिन बहुत पॉजिटिव है, हंड्रेड परसेंट का सपोर्ट देता है, लेकिन फिर भी आपको अपने साथी की फीलिंग्स को ध्यान में रखने की ज़रूरत है। बाकी आप जिन टारगेट्स को अचीव करने में अपने मन को लगा देते हैं उन्हें सचमुच में अचीव कर ले जाएंगे। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन सभी में फुल सपोर्ट बनाए हुए हैं। सत्रह नवंबर का दिन ये कहता है इस दिन भी आपको एक ऐसा समाचार मिल सकता है जो अच्छा है या बुरा, ये उस चीज़ पर डिपेंड करेगा कि जब ये समाचार आपको मिलेगा तो आपका मूड कैसा था, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। इसके अलावा आप बड़े स्वार्थी रहेंगे, कोई बात नहीं है, यह अच्छा है इस दिन। इस स्वार्थ की वजह से, इस सिर्फ मैं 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 और मैं को कह करने की वजह से ये दिन आपको इतनी एनर्जी दे देगा कि आप अगर किसी काम को हाथ में लेते हैं तो सफल हो जाएंगे, किसी टारगेट को अचीव करना चाहते हैं तो पूरा हो जाएगा। लेकिन अगर आप बड़े भोले, मासूम और अच्छे बनने का नाटक करते हैं, देखिए सचमुच बनते हैं तब तो ठीक है, लेकिन अगर आप दिखावा करते हैं, नाटक करते हैं, तो वो नाटक में आप पकड़े जाएंगे, ये हो जाएगी गड़बड़। इसलिए ध्यान रखना है, ज़्यादा अच्छे बच्चे बनने की ज़रूरत नहीं है। अपना काम करिए, अपने टारगेट अचीव करिए, बात हो गई ख़त्म। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज सभी मामलों में से ये दिन एजुकेशन और रिलेशन में, सॉरी एजुकेशन और सोशल इमेज में बढ़िया है, फुल सपोर्ट देगा, लेकिन रिलेशनशिप के मामले में थोड़ा सा तनाव दे सकता है जब आप अपने साथी की बात को ना सुने। अठारह नवंबर का जो दिन है ये कहता है कि आप सिचुएशन को एक के बाद एक अपने विरुद्ध पाते चले जाएंगे। एक मामले को निपटाएंगे, दूसरा आ गया, दूसरे को निपटाएंगे, तीसरा आ गया, तो इस तरह से ये दिन चलेगा। अगर ऐसा चलता रहेगा तो कोई बात नहीं, स्ट्रगल का मामला है, आप चीज़ों को मैनेज करते रहें, चीज़ें निपटती चलेंगी और कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन अगर एक साथ कई समस्याएं आ जाती हैं जिनकी पॉसिबिलिटी है, तो जो प्रॉब्लम सबसे बड़ी और विकराल है, जिसको आप बिल्कुल सॉल्व नहीं करना चाहते, भागना चाहते, उसी पर फोकस करिए, उसी को सॉल्व करिए। वो ना सिर्फ सॉल्व आउट हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी प्रॉब्लम जब उस पर फोकस करेंगे, बल्कि एडिशनल जो छोटी मोटी प्रॉब्लम्स हैं 18 तारीख की, वो भी ख़त्म हो जाएंगी अपने आप। इन चीज़ों के अलावा कुछ ऐसे रिलेशन जो चरमरा रहे हैं, टूट टाट रहे हैं, उनको वापस रिवाइव करने की कोशिश अगर करते हैं तो वो भी हो जाएगा। ये दिन 40% का सपोर्ट देता है लाइफ के हर एस्पेक्ट में। 19 नवंबर का जो दिन है, ये कहता है इस दिन आप काफ़ी सॉफ्ट हार्टेड पर्सन रहेंगे, जिसकी वजह से लोग आपके बारे में पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों सेंस रखेंगे। आपके बारे में जब लोग पॉजिटिव रहेंगे तो आपको एडमायर, अप्रिशिएट करेंगे, तारीफ करेंगे, आपको सपोर्ट करेंगे। और वे कुछ लोग जो गंदे घटिया दो चार हैं आपके जीवन में, वे आपके बारे में जो निगेटिव थॉट रखेंगे उसकी वजह से 19 तारीख को आपका फ़ायदा उठाने की कोशिश करेंगे और आपको उन्हें कुचलना है, फ़ायदा उठाने नहीं देना है, उनको बिल्कुल दरकिनार कर देना है। याद रखिएगा इस चीज़ को। अगर आप चाहेंगे किसी काम में अपने आप को लगाना तो थोड़ा सा हिम्मत और ज़्यादा पुश अपने को करना पड़ेगा। हालांकि इस दिन आप थोड़ा कैजुअल मोड में होंगे, इसलिए पुश ज़्यादा करना पड़ेगा, तो आप उस काम में सफल भी हो जाएंगे। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में फुल सपोर्ट बनाता है। तो कुंभ राशि, ये था आपका राशिफल 13 से 19 नवंबर तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। बाय बाय। हेलो मीन राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। मीन राशि आपके लिए 13 नवंबर का जो दिन है, आगे बढ़ने, सफलता प्राप्त करने और उस सफलता का श्रेय खुद ले लेने का है। ये दिन टू वे सिचुएशंस में आपको बेनिफिट्स देगा। इस दिन आपके द्वारा किए गए कार्यों में आपको सफलता मिलेगी। आप दो मामलों को बहुत बेहतर तरीके से मैनेज कर पाएंगे और भविष्य में यानी कि आपका जो विज़न होगा वो फोरकास्टिंग होगा, आगे क्या होने वाला है उसके बेसिस पर आप आज डिसीज़न लेकर के चीज़ों को मैनिपुलेट या मैनेज करेंगे और वो हो जाएगा। ये दिन आपको 80% का सपोर्ट देता है आपकी लाइफ के हर एस्पेक्ट में। 14 तारीख कहता है कि ईश्वर की कृपा के अनुकूल और तदनुरूप चीज़ें आपके साथ पॉजिटिवली होती जाएंगी। आप बस अपने अंदर अहंकार को लेकर के ना आएं। जिन कार्यों को आप करना चाहते हैं उनमें सफलता मिलेगी, करवाना चाहते हैं उनमें सफलता मिलेगी, लोगों को मैनिपुलेट करना चाहते हैं उसमें भी सफलता मिलेगी और अगर आप खुद आगे बढ़कर करना चाहते हैं तो उसमें भी सफलता मिलेगी। आप अहंकार युक्त रहेंगे तो ये दिन आपको 10% का सपोर्ट देगा और अगर अहंकार नहीं रखेंगे तो 100% का सपोर्ट सिस्टम बना रहेगा। 15 नवंबर का जो दिन है ये कहता है बड़े प्रफुल्लित और खुश रहेंगे, कोई काम पूरा हो इसकी पॉसिबिलिटी है, परिवार के साथ ज़्यादा समय बिताएंगे, कि क्वालिटी समय परिवार के साथ बीते इसकी पॉसिबिलिटी है। ये दिन एक सेलिब्रेशन के दिन जैसा होगा। परिवार और आपके बीच में जो तालमेल और सामंजस्य बनेगा उससे आपके अंदर एक प्रफुल्लता आएगी जो आपके स्वास्थ्य में, आपकी मन स्थिति में और इम्प्रूवमेंट और पॉजिटिविटी को इन्हेंस करेगी और आपके पूरे जीवन को पॉजिटिविटी से भरेगी। Relation, education, social image, business, property, job सभी मामलों में 15 तारीख 100% सपोर्ट देता है।
जबकि 60 परसेंट के सपोर्ट के साथ 16 नवंबर का जो दिन है ये कहता है कि आप अगर कॉन्फिडेंट होते हैं अपने ऊपर और उस कॉन्फिडेंस के साथ काम करते हैं तो सफलता मिलेगी, लेकिन अगर आपका डाउट अपने ऊपर आ जाता है तो ये 60 परसेंट का जो सपोर्ट है ये डिस्ट्रॉय हो जाएगा। आपके अपने आत्मविश्वास की वजह से ही ये पूरा दिन आपके पक्ष में रहेगा। अगर आप आत्मविश्वास को जुटा पाते हैं तो जो करते हैं उसमें 60 परसेंट का सपोर्ट मिल करके चीज़ें बेहतर होती चली जाएंगी, और अगर आत्मविश्वास नहीं जुटा पाते तो किसी भी एडिशनल काम में जाने की ज़रूरत नहीं, बस अपने डेली रूटीन पर बने रहें, उतना ही आपके लिए काफ़ी रहेगा। <clears throat> अब बात करते हैं सत्रह तारीख की। टू वे सिचुएशन बहुत अच्छे रहेंगे, वन टू वन रिलेशनशिप अच्छे रहेंगे प्रेम संबंधों के लिए, चाहे वो मैरिड हो या अनमैरिड कपल, उनके लिए बहुत बढ़िया और पॉजिटिव रिस्पांस लेकर के आता है ये दिन। और ये कहता है कि इस दिन आपके कई सोचे हुए काम पूरे हो जाएं या आप एक दूसरे की एक्सपेक्टेशन पर खरे उतरें। इस दिन आपका इमोशनल फैक्टर थोड़ा हाई रहेगा, इसलिए ना इमोशनल होकर डिसीजन लेना है ना कोई प्रॉमिस करना है, इसका ध्यान रखिएगा। बाकी ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों पर आपको 80 परसेंट का सपोर्ट बनाकर देगा। 18 नवंबर का जो दिन है ये कहता है कि इस दिन आप एक सेलिब्रेशन वाली सिचुएशन को फेस आउट कर सकते हैं, आपके सराउंडिंग चीज़ें बड़ी पॉजिटिव रहेंगी। 17 तारीख वाली पॉजिटिविटी कैरी फॉरवर्ड होती है 18 तारीख को, और रिलेशन, लव रिलेशन, पारिवारिक संबंध, मित्रवत संबंध, ऑफिस में कलीग्स, इन सभी के साथ एक अच्छा और मनोरम भाव बना रहेगा और चीज़ें मीन राशि आपके पक्ष में रहेंगी। इस दिन भी इमोशनल फैक्टर आपका हावी रहेगा, इसलिए इमोशनल होकर डिसीजन या प्रॉमिस वाले मामलों से दूर रहना है। इस दिन इस बात को ध्यान रखें कि अगर कोई सिचुएशन ट्रायंगल होती है तो उस ट्रायंगुलर सिचुएशन को आसानी से आप डील कर ले जाएंगे। अब बात करते हैं 19 तारीख की। 19 तारीख एक ऐसा दिन होगा जो आपके कई अटके हुए मामलों को सुलझा देगा। अगर आपको लगता है कि एक धुंध छाई है, किसी स्पेसिफिक मामले में आपको राह नहीं मिल रही थी पिछले कुछ समय से, तो राह मिल जाएगी और आप समझ जाएंगे कि अब आगे आपको क्या करना है, कैसे करना है, कितना करना है, तो चीज़ों को एग्जीक्यूट कर ले जाने में आप कामयाब रहेंगे। इस दिन आपके द्वारा लिए गए निर्णय सही होंगे, हाई एंड एनर्जी सोर्स आपके साथ बना रहेगा, तो आपकी क्षमता, आपकी हिम्मत में वृद्धि होगी, इन्हेंसमेंट होगा और आप पूरी पावर के साथ किसी भी नए काम को या पुराने कार्यों को शुरू करके आगे ले जा पाएंगे। इस दिन आप अपने आप को आपकी करंट सिचुएशन से एक स्टेप आगे फील करेंगे, जहां से आपका फोरकास्ट फोर आपका फोरकास्ट और आपका विज़न बिल्कुल पावरफुल तरीके से काम करेगा और आपकी मदद करेगा चीज़ों को मैनेज करने में, समझने में, मैनिपुलेट करने में। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में 90 परसेंट का सपोर्ट बनाए हैं। तो मीन राशि, ये था आपके लिए राशिफल 13 से 19 नवंबर तक का। और चूंकि आप राशि चक्र के आखिरी राशि हैं तो आपके साथ ये राशिफल यहीं पर समाप्त होते हैं। आज का राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye.